Everything all right? जल्दी से बता दीजिए चैट बॉक्स पे। Awesome, sir. We are meeting after a financial year. Wow, what a what a great joke. <laughs> What a great joke. बहुत बढ़िया। तो मित्रों आज हम क्या करेंगे सर, आज हम करेंगे mtp 1, जो आईसीएआई ने CA Inter Audit के लिए mtp 1 दिए थी, उसकी हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो सारे के सारे बच्चे mtp 1 ओपन कर सकते हैं and let's begin with the discussion. अच्छा मेरी बात समझना, ये जो सेशन है ये आपने एकदम एंड तक मेरे साथ बने रहना है। जो जो मैं आपसे सवाल पूछूं मेक श्योर आप चैट बॉक्स पे रिप्लाई करते जा रहे हैं ताकि एंड ऑफ द वीडियो तक आपकी वो पार्टिसिपेशन बनी रहे और आपको पूरा मजा आता रहे। मैं आपको एक बात का आश्वासन दे सकता हूं, I can give you a reasonable assurance that after this session, after this session, जो हमारे सीए इंडस्ट्री में <laughs> कुछ एलिमेंट्स, जो हमारे सीए इंडस्ट्री में कुछ एलिमेंट्स लोगों के अंदर फियर बताते हैं, जो हमारी सीए इंडस्ट्री के कुछ एलिमेंट्स लोगों के अंदर फियर डालते हैं, मैं उस फियर को खत्म कर दूंगा। मैं कहीं ना कहीं उस फियर का एंड कर दूंगा। बस आपने मेरा साथ बनाए रखना है और कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्या सारे बच्चे वादा करते हैं that end of the session तक सारे बच्चे मेरे साथ रहेंगे? जल्दी से बता दो। Everyone please give me a thumbs up that you will stay till the end of this session. आप कहीं ना कहीं मेरे साथ रहेंगे, जल्दी से बता दो। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ सर। अब आ जाओ सर, सारे के सारे बच्चे केस सिनेरियो 1 में, हम केस सिनेरियो 1 के साथ स्टार्ट करते हैं। सारे के सारे बच्चे आ जाओ फटाफट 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 मेरे साथ। चलो सर शुरू करते हैं सारे के सारे बच्चों के साथ। सर केस सिनेरियो 1 किसकी बात करता है? केस पढ़ने से पहले सबसे पहले हम चलेंगे क्वेश्चन पे। Everyone read the question with me. ये कहता है considering the description provided in the case scenario. Sir किस चीज की डिस्क्रिप्शन है, रीड करो मेरे साथ। Accounting income as per the books of accounts, accounting income as per the books of accounts and taxable income under the income tax law. आप बताओ क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है धनुष की। अब हमें केस में इसके रिगार्डिंग बातें पढ़नी है। सबसे पहले बताओ धनुष कौन है। सर धनुष एक सीए स्टूडेंट है जो अभी अपनी आर्टिकलशिप कर रहा है और वो एक एंगेजमेंट टीम का पार्ट है जो audit कर रही है किसका, टेस्ट एंटरप्राइज प्राइवेट लिमिटेड। मैंने कहा वेरी गुड। अब इसमें बताओ टैक्स इनकम और अकाउंटिंग इनकम के बारे में कहां दे रखा है। सर यहां पे हमको दिख रहा है कि कहीं ना कहीं इन्होंने अकाउंटिंग इनकम की बात कर रखी है, टैक्सेबल इनकम की बात कर रखी है। तो ये वाला पैराग्राफ पढ़ते देखो क्या कहता है। During the course of audit it is noticed by CA Dhanush, Dhanush मतलब जो आर्टिकल है, that computers are a significant chunk of PP items in the financial statement. Company has taken the useful life of computers as 3 years. कहीं ना कहीं कंपनी ने 3 साल की यूजफुल लाइफ ली है, but Depreciation charge in the financial statement of the company is higher than the depreciation allowable as per income tax law. सारे बच्चे मुझे बताओ, अगर कंपनी डेप्रीसिएशन ज्यादा चार्ज करेगी तो प्रॉफिट कम होगा या बढ़ेगा? सर प्रॉफिट कम होगा, कहीं ना कहीं एंटिटी का प्रॉफिट कम होगा और कम प्रॉफिट के हिसाब से उसको टैक्स भी कम देना पड़ेगा। वेरी गुड, ये बात हो गई अकाउंट्स की। अब बात करते हैं सर टैक्स की। टैक्स के हिसाब से वो कह रहा है डेप्रीसिएशन कम लगनी चाहिए। अगर डेप्रीसिएशन कम लगनी चाहिए इसका मतलब प्रॉफिट ज्यादा बनना चाहिए। हाँ सर, तो क्या आपने टैक्स के हिसाब से टैक्स ज्यादा पे करा होगा या कम पे करा होगा? जल्दी से बता दो चैट बॉक्स में, जल्दी से बता दो चैट बॉक्स में। Will the tax will be higher और लोअर? अगर प्रॉफिट ज्यादा है तो टैक्स ज्यादा होगा या कम होगा? टैक्स विल बी मोर। कहीं ना कहीं इस केस में जो हमारा टैक्स है वो ज्यादा हमको पे करना पड़ेगा। तो सारे बच्चे मुझे बताओ, जो टैक्स आपने पे किया वो ज्यादा था, जो टैक्स आपने पे किया वो ज्यादा था और जो अकाउंट्स के हिसाब से टैक्स पे करना था वो कम है। तो मुझे बताओ क्या टैक्स का एसेट बनाऊं या टैक्स की लायबिलिटी? जो टैक्स आपने पे किया वो ज्यादा है, जितना पे करना था वो कम है, तो कम टैक्स की जगह अगर आपने ज्यादा पे किया तो आपके लिए ये एसेट है या लायबिलिटी? सर ऑब्वियस सी बात है, इसका हमें एसेट बनाना पड़ेगा। ऑब्वियस सी बात है, एसेट बनाना पड़ेगा कि पे ज्यादा किया है और अकाउंट के हिसाब से कम पे करना था, तो जब कम, कम की जगह ज्यादा पे करेंगे तो इसका क्या बनेगा? एसेट बनाना पड़ेगा। तो सर ये बात आपने कहां सीखी है? क्या ए एस ट्वेंटी नाइन? नहीं, ए एस ट्वेंटी नाइन बात करता है provisions, contingent assets, contingent liability की। ए एस ट्वेंटी टू में बात होती है डेफर्ड टैक्स की। तो जो आपके अकाउंट्स के टीचर है उन्होंने सिखाया है क्या बनेगा? डेफर्ड टैक्स एसेट बनेगा। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। तो ये आपका क्वेश्चन 1.1 है। एंड इस क्वेश्चन में हमने क्या सीखा सर? इस क्वेश्चन में हमने सीखा जब आप audit का पेपर देने जाएंगे तो थोड़ा बहुत अकाउंट्स का दिमाग भी साथ लेके चलेंगे, थोड़ा थोड़ा अकाउंट्स का दिमाग भी साथ लेके चलेंगे ताकि ऐसे क्वेश्चंस में हम अच्छे नंबर स्कोर कर सकें। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए। अब सारे बच्चे आ जाओ 1.2 पे। ये किसकी बात करता है? ये कहता है keeping in view the description provided in case scenario, which of the following is likely to be correct? कौन सी बात सही है regarding the accounting treatment of the cost of CD and software acquired by the company to run the test? ये सीडी वाली बात कहां दे रखी है, एक बार ध्यान से पढ़ो मेरे साथ। सीडी वाली बात सर यहां दे रखी है। Company has substantial number of computers, everyone look at the screen. Company has substantial number of computers at each center to enable seamless experience for students. Company has acquired a new identifiable software. जो सॉफ्टवेयर होता है वो क्या होता है सर? ये इंटेंजिबल एसेट होता है, ठीक है सर।
Involving a substantial expenditure for conducting the test during the year which is expected to drive the company's revenue. अगर कोई न्यू आइडेंटिफाइबल एसेट है जो कंपनी को रेवेन्यूज देगा तो क्या ये एसेट की डेफिनेशन को क्वालिफाई कर गया? हाँ सर। प्लस ये जो सॉफ्टवेयर है ये किसी सीडी में है एंड इस सीडी के अंदर ये सॉफ्टवेयर रहेगा। Cost of the CD is nominal, कहीं ना कहीं बिना सॉफ्टवेयर के इस सीडी की कॉस्ट नॉमिनल है। तो सारे बच्चे मुझे बताओ, CD plus software, CD plus software क्या ये मिला के इंटेंजिबल एसेट बनेगा? सारे बच्चे जल्दी से बता दो मुझे, सारे बच्चे जल्दी से बता दो मुझे, क्या सीडी और सॉफ्टवेयर को अलग-अलग लेंगे या मिला के लेंगे? Please tell me in the chat box. आप सबने ए एस ट्वेंटी सिक्स पढ़ा है, आप बताओ अलग-अलग लेंगे या साथ में लेंगे? कम ऑन बता दो मित्रों। सर कहीं ना कहीं मिला के लेंगे, कहीं ना कहीं हमें मिला के लेना पड़ेगा, यानी अलग-अलग नहीं ले सकते, टुगेदर लेना पड़ेगा। अब बताओ कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option number 1, company's accounting treatment of treating the cost of CD with software as intangible cost is not proper. ये कह रहा है दोनों को साथ में इंटेंजिबल लेना इज नॉट प्रॉपर, ये तो गलत हो गया sir. Company's accounting treatment of treating the cost of CD with software cost as intangible asset is proper. मैंने कहा very good. Again not proper वाला हट गया, नॉट प्रॉपर वाला हट गया, तो राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन बी, दैट दोनों को साथ में लेंगे यही प्रॉपर है। क्या ये बात समझ आई? हाँ सर। हर्ष कह रहा है सर ये audit कम अकाउंट ज्यादा लग रहा है, क्या ये अच्छी बात है या बुरी बात? जल्दी से क्लास बच्चे बताओ, जल्दी से सारे बच्चे बताओ ये अच्छी बात है या बुरी बात? सर सबसे अच्छी बात है, सबसे अच्छी बात है। अकाउंट्स तो वैसे ही आपका फेवरेट सब्जेक्ट है, तो अगर अकाउंट्स की नॉलेज यूज करके audit में फ्री के नंबर मिल रहे हैं तो ये अच्छी बात है। और मैं आपको बताऊं ना, जिंदगी में आगे बढ़ने का एक ही सॉल्यूशन है, उसका नाम पी से शुरू होता है। सारे बच्चे इस वर्ड को पूरा कर दो चैट बॉक्स में, मुझे मजा आ जाएगा। अगर तुम मेरे स्टूडेंट हो तो पी से इस वर्ड को शुरू होता है और वाई से खत्म होता है। बता दो क्या, क्या वर्ड है जो आपको जिंदगी में आगे लेके जाएगा? पॉजिटिविटी। पॉजिटिविटी। और मैं बता दूं सबके अंदर होती भी नहीं है, सबके अंदर होती भी नहीं है। जितना हो सके चीजों को पॉजिटिव लेके चलो, यही जिंदगी का राग है, इसी से आप जिंदगी में आगे बढ़ेंगे। ठीक है, ठीक है सर, अब सारे के सारे बच्चे आ जाओ मेरे साथ। Now come to 1.3, let's talk about 1.3। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमने एडवांस अकाउंट्स नहीं पढ़ा, तो मेरी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, ऐसे क्वेश्चन एक दो ही हैं, पूरा पेपर इससे नहीं भरा हुआ, तो अगर आपको एक दो क्वेश्चन ऐसे दिखते हैं तो फिर आपने ये नहीं सोचना कि यार ये क्वेश्चन मेरे से नहीं हो रहे, आपने पढ़ा ही नहीं है इसलिए नहीं हो रहे, ठीक है। अगर जिन्होंने पढ़ा है तो उनके लिए these are the bonus marks. अब देखो 1.3 क्या कहता है, As regards the discrepancies noticed in the computer systems on physical verification by management, which of the following statement is most appropriate? Sir, discrepancy के बारे में कहां दे रखा है जल्दी से बताओ। मैंने कहा यहां दे रखा है डिस्क्रिपेंसी के बारे में। कहता है during the course of audit, सारे बच्चे मेरे साथ पढ़ना, he notices that the cost of CD along with software is treated as intangible asset, ये तो हमने पढ़ लिया। It is also part of his responsibility to verify the PP register. जैसे ही शुभम सर ने पीपी बोला और पीपी रजिस्टर की बात हुई, ठीक है, प्लस ये कह रहा है many computers were disposed of, proper details of the movement and disposal have not been entered in the PP register. कहीं ना कहीं पीपी के रिकॉर्ड्स प्रॉपर्ली मेंटेन नहीं है। प्लस यहाँ पे जब इन्होंने फिजिकल वेरिफिकेशन करी तो डिस्क्रिपेंसी मिली। एंड यहाँ पे कह रहा है जो भी डिस्क्रिपेंसी है इनको बुक्स ऑफ अकाउंट में डील किया। कौन से टॉपिक की खुशबू आ रही है जल्दी से चैट बॉक्स में बता दो, सारे बच्चे बता दो कौन से टॉपिक की खुशबू आ रही है। आयुष ने कहा कारो 2020, very very good sir. Clause number 1 para number 3 of CARO 2020, clause number 1 para 3 of CARO 2020, यही बात बस आपने ध्यान में रख के चलनी है। तो देखो क्या कहता है, सबसे पहले कहता है management has properly dealt with the discrepancy, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में दिखाई। However Dhanush should bring it to the light of engagement partner with the modification of opinion. क्या ओपिनियन को मॉडिफाई करने की जरूरत है? नहीं। जब आपने प्रॉपर अकाउंटिंग कर दी तो किस बात का modification? Management has properly dealt, however you should bring it to the light of engagement partner as it brings specific reporting requirement of Companies Act. ये कहता है कंपनीज एक्ट के हिसाब से आपको कारो 2020 की रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। सर ये सही लग रहा है। दूसरा कह रहा है धनुष को कुछ करना नहीं चाहिए, गलत बात। एंड लास्ट में कहता है कि इसको आप मिस स्टेटमेंट बोलोगे। भाई जब सही अकाउंटिंग कर दी, जब सही अकाउंटिंग कर दी तो किस बात की misstatement? So the right answer will be option number B. Right answer will be option number B. तो 1.3 का सही आंसर क्या हो गया सर? बी। कारो 2020 में इसकी रिपोर्टिंग होगी। वेरी गुड नानक। अब आ जाओ सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर 1.4 पे। देखो क्या कहता है, which of the following statement meets the requirements of law in respect of revenue from operation. क्या आपको रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन पता है? हाँ सर, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन मतलब जो एंटिटी की सेल्स हैं फ्रॉम प्रिंसिपल रेवेन्यू एक्टिविटी, जो प्रिंसिपल ऑपरेशनल एक्टिविटीज होती है उससे जो सेल होती है उसको हम रेवेन्यू कहते हैं। ठीक है सर। अब देखो रेवेन्यू के बारे में एंटिटी ने क्या लिख रखा है, यहां लिखा है देखो, revenue of the company during the year was 50 crore rupees. अब सर ये 50 करोड़ रुपीस कहां से आया, ध्यान से समझना।
आप audit किसका कर रहे हो सर? आप audit कर रहे हो एक ऐसी कंपनी जो कौन से धंधे में है, वो टेस्ट लेती है एंड टेस्ट के साथ साथ वो बुक्स भी सेल करती है जिसके अंदर मॉडल टेस्ट पेपर्स होते हैं। तो ये कह रहा है 50 करोड़ का जो रेवेन्यू है उसमें से 45 करोड़ तो टेस्ट की फीस है and 5 crore sale of books है, ठीक है। 10 करोड़ का इंटरेस्ट भी मिला है, सॉरी 10 लाख का इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट। क्या इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट रेवेन्यू है? Please give me the answer in the chat box, yes और नो। क्या ये रेवेन्यू है या अदर इनकम, बताना जरा। मुझे तू लगती कमाल, तेरी अखियां गुलाब, तेरी टन नाम मेरे, कॉपीराइट ना आ जाए टी सीरीज से। सर ये अदर इनकम है, ये अदर इनकम है, ये एंटिटी का रेवेन्यू नहीं है, ये एंटिटी की अदर इनकम है। प्लस मुझे सारे बच्चे बताओ, जब आप नोट्स टू अकाउंट्स बनाओगे तो क्या आपको अलग-अलग दिखाना चाहिए? जो आपने फीस चार्ज करी, जो आपकी सेल ऑफ बुक्स है, क्या आपको अलग-अलग दिखानी चाहिए? आंसर इज यस, अलग-अलग दिखानी चाहिए। तो सही आंसर इसमें क्या होगा? देखो, revenue from operation of 50 crore should be shown in the statement of PNL. Sir ये सही है, कोई दिक्कत नहीं है। Revenue of 50.10 crore should be shown, गलत। 0.10 करोड़ तो अदर इनकम है, तो ये गलत हो गया। 50.10 अगेन ये गलत हो गया। लास्ट में कहता है 50 करोड़ को दिखाओ स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में, बट नोट्स टू अकाउंट्स में अलग-अलग बताओ बुक्स वाला कितना है और फीस फ्रॉम द स्टूडेंट्स वाला कितना है। तो जब भी आपने एमसीक्यू में दो ऑप्शंस में आपको लगे कि मैं कंफ्यूज्ड हूं, जैसे इस एमसीक्यू में मैं ए और डी में कंफ्यूज हुआ, जैसे इस एमसीक्यू में मैं ए और डी में कंफ्यूज हुआ, दिल पे हाथ रख के पूछना कौन सा ज्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है। सर ऑब्वियस ही बात है, जिसमें बेटर डिस्क्लोजर, जिसमें बेटर डिस्क्लोजर वो अप्रोप्रिएट है। तो 1.4 का राइट आंसर क्या हो गया? डी। कहीं ना कहीं 1.4 का D becomes the right answer. Easy easy sir. Last में आता है company has taken the useful life of the desktop as 3 years. कहीं ना कहीं 3 साल की, अ, इन्होंने डेस्कटॉप लाइफ ली है। तो ये क्या कहता है, such a requirement is prescribed under schedule 3। मुझे सारे बच्चे बताओ, जो यूजफुल लाइफ होती है ये स्केड्यूल 3 में दे रखी होती है या स्केड्यूल 2 में? बिना चीटिंग करे बताना जरा, बता दो जल्दी से, 2 था या 3 था? Mansi control your emotions, focus करो यहां पे।
Schedule 2, very very good. तो स्केड्यूल 3 वाले तो भाई साहब सारे के सारे आंसर गलत कर दो, नॉट प्रिस्क्राइब कुछ भी पढ़ के नहीं आए तो ऐसे कुछ भी नॉट प्रिस्क्राइब, नॉट प्रिस्क्राइब वाला गलत हो गया। It is prescribed under schedule 2। Plus अगर आप चाहो तो स्केड्यूल 2 के अलावा भी ले सकते हो, बट उसका जो रीजन होता है, the reason of choosing a different life other than schedule 2, वो आपने मेंशन करना होता है in the notes to accounts. तो अगर आपने डिफरेंट लाइफ चूज करी तो आप वो मेंशन करके चलोगे। So right answer will be 1.5 का सी। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर। यहां हमारा केस सिनेरियो 1 डन डना डन डन। यहां हमारा केस सिनेरियो 1 डन डना डन डन। सारे बच्चे दिल पे हाथ रख के बोलो, सारे बच्चे दिल पे हाथ रख के बोलो, जो मार्केट में हवा बना रखा है, जो मार्केट में हवा बना रखा है, क्या वो सही है? या अगर हम थोड़ा सा लॉजिकली, थोड़ा सा लॉजिकली काम करें तो चीजें आसान है। फटाफट बताओ, आप बोलोगे मैं मान लूंगा, खत्म कहानी। कीर्ति, एग्जाम में आसान ही आता है, सिंपल बोल रहा हूं मैं आपको। मैंने ये चीज जो आपसे अभी पूछी तभी मैंने इसको लाइव किया सेशन को, ताकि जितना हो सके आप लोग आंसर दें, तभी मजा आए। वेरी गुड, मैं यार आपके साथ खड़ा हूं, मैं आपके साथ खड़ा हूं एंड तक, घबराने की जरूरत नहीं है। अब आ जाओ फटाफट सारे के सारे बच्चे केस सिनेरियो 2 पे, जल्दी से आ जाओ। केस सिनेरियो 2 सर किसकी बात करता है? मैंने कहा मुझे भी नहीं पता। सबसे पहले क्वेश्चन पे स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखो क्या कहता है, 2.1। अच्छा, क्या मैं केस सिनेरियो पहले पढ़ रहा हूं या क्वेश्चन? सबसे पहले क्वेश्चन, और जो क्वेश्चन से रिलेटेड चीज है वो हम केस सिनेरियो में देखेंगे। Now everyone focus on the board. As regards the audit of branch of CDL Limited as referred in the case scenario is concerned, which of the following statement is most appropriate? मुझे सारे बच्चे बताते जाना। देखो क्या कहता है, accounts of a branch shall be audited either by the company का auditor और any other person qualified to become an auditor, ठीक है, under section 139 of Companies Act. अगर ब्रांच के अकाउंट्स का audit कोई और कर रहा है तो उसको ब्रांच audit रिपोर्ट भेजनी पड़ेगी टू द कंपनीज ऑडिटर। सारे बच्चे बताओ नोट्स में ये कौन सा चैप्टर है? डायरेक्ट क्वेश्चन फ्री के नंबर, डायरेक्ट क्वेश्चन फ्री के नंबर जल्दी से बता दो सारे बच्चे, सारे बच्चे आ जाओ। Which one? Branch audit. Branch audit यानी जो हम रिपोर्टिंग वाला चैप्टर पढ़ते हैं, उस रिपोर्टिंग वाले चैप्टर में जो एस ए 600 वाला पार्ट है वहां से हमने इसको कवर किया है। सारे बच्चे एक बार फटाफट देखो, क्या चीज एकदम सीधी सादी है, क्या ये चीज एकदम सीधी सादी है? एक पेज का है, देखो क्या कहता है।
Branch accounts, branch accounts can be audited by the company का ऑडिटर और any other qualified person. Branch का ऑडिटर कौन कर सकता है सर? कंपनी का ऑडिटर कर सकता है या कोई और क्वालिफाइड पर्सन। ये हमने बेसिक बात सीख रखी है, ठीक है। तो यही बात आपको यूज करके इस क्वेश्चन का आंसर बनाना है। तो यहां पे भी देखो ये क्या कह रहा है, ये कर सकता है सर कौन? कोई भी क्वालिफाइड पर्सन या कंपनी का ऑडिटर, ठीक है। दूसरी बात ये कह रहा है ब्रांच का ऑडिटर अपनी audit रिपोर्ट किसको भेजेगा? कंपनी के ऑडिटर को भेजेगा। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि कंपनी का ऑडिटर रिपोर्ट कर रहा है तो he should get the report. Second question देखो क्या कहता है, branch shall be only audited by another person. गलत, ये पढ़ के ही नहीं आया। Only be audited by another person गलत है सर। अगला कहता है it will be audited either by the company का ऑडिटर और अनदर पर्सन। अगर दूसरा ऑडिटर audit कर रहा है तो ये किसको रिपोर्ट करेगा? ये कहता है मेंबर्स ऑफ द कंपनी। सारे बच्चे बताओ हेड ऑफिस का ऑडिटर कौन है? सर ये वाला बंदा। तो ब्रांच का जो बंदा है ये डायरेक्टली मेंबर्स को भेजेगा, ये डायरेक्टली मेंबर्स को भेजेगा या इसको भेजेगा ताकि ये मेंबर्स को भेज सके? ऑप्शन वन सही लग रहा है या ऑप्शन टू? जल्दी से चैट बॉक्स में बता दो। वेरी गुड भाविका, आपके जैसे बच्चे ही पास होंगे इस बार एग्जाम में, मैं बता रहा हूं। लॉजिकली बताओ, रिपोर्ट टू द मेंबर्स कौन करेगा, हेड ऑफिस का ऑडिटर या ब्रांच का ऑडिटर? सर हेड ऑफिस का ऑडिटर। तो कहीं ना कहीं this becomes the right answer कि ब्रांच हेड ऑफिस वाले को भेजे और हेड ऑफिस वाला मेंबर्स को रिपोर्ट करके चले। So the right answer becomes option number A. A आपका सही आंसर हो जाएगा। अब देखो सर क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, After reading the methodology for carrying out branch audits by Mister D, which of the statement is most likely to be appropriate? सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट क्या लग रहा है? अब मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है सर, क्या थोड़ी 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 कॉमन सेंस लगाएंगे एंड देखेंगे सबसे ज्यादा लॉजिकल क्या लग रहा है, ठीक है। दो मिनट लगाएंगे इस एमसीक्यू को सॉल्व करने में, दो नंबर मिलेंगे, मैं सच्ची बोल रहा हूं। अगर आपने सही अनुमान लगाया दो नंबर मिल जाएंगे। जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं ना उसमें ऐसे ही होता है। अगर आपके सामने पांच एमसीक्यूज हैं तो दो से तीन तो आप डायरेक्टली कर लेते हो, बाकी दो में दिमाग लगाना है कि कौन सा सबसे सही बैठ रहा है। अब देखो क्या कहता है, ये कहता है separate determination of materiality and risk of material misstatement is not required for the branches. मुझे बताओ क्या ब्रांच को स्पेशल तवज्जो देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए? सर ब्रांच एक पर्टिकुलर एंटिटी का अहम हिस्सा है, ब्रांच एक पर्टिकुलर एंटिटी का अहम हिस्सा है, तो वहां का भी रोमम कैलकुलेट होना चाहिए, वहां की भी मटेरियलिटी कैलकुलेट होनी चाहिए और उसका audit भी प्रॉपरली होना चाहिए। तो क्या ये सही लग रहा है? नहीं सर। अगला देखो क्या कहता है, Separate determination of materiality and ROMM is required for each of the branches. However, documentation is not required. यहां तक इसने करी अच्छी बात, यहां पे आके मामला खराब कर दिया, यहां पे आके मामला खराब कर दिया। अरे जब आप इतनी मेहनत कर रहे हो तो उसको डॉक्यूमेंट तो करो, वरना लोगों को कैसे पता लगेगा आपने मेहनत करी है। हाँ सर, तो again this becomes the wrong answer. अब देखो क्या कहते हैं, separate determination of materiality and ROMM is required along with the documentation in respect of the branches, plus he is required to perform substantive procedure as described in the case scenario for auditee branches and also maintain the documentation. क्या ये एक भरपूर चीज लग रही है? हाँ सर, ये भरपूर चीज लग रही है। लास्ट वाला देखो क्या कहता है, Identifying and assessing of the risk of material statement is required along with the documentation. However, materiality जो है वो आप कंपनी की निकालो। सर हमने पहले ही पढ़ा था कि मटीरियलिटी दो लेवल पे निकलती है, एक तो पूरी कंपनी की, प्लस अगर जरूरत लगे तो हम किसी ब्रांच की या आइटम ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट की लोअर मटीरियलिटी निकाल सकते हैं। तो ये भी गलत हो गया। So right answer becomes option number C. Right answer becomes what? Option number C. सारे बच्चे बताओ, अगर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो कैसे डील करना है, ये समझ आया कि नहीं आया? हर्ष ने बोला ये आंसर लॉजिक से ही राइट हो रहा है। हर्ष, मैं इसीलिए ये क्वेश्चंस करा रहा हूं कि अगर एमसीक्यू में आईसीएआई ने 15 क्वेश्चन पूछे हैं तो 15 में से 10 सीधे सीधे हैं और आपको 4 से 5 में थोड़ा लॉजिक लगाना पड़ेगा। दैट्स इट। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर। अब आ जाओ क्वेश्चन 2.3 पे। अब सर 2.3 क्या कहता है? करेक्ट स्टेटमेंट बताओ regarding the results of analytical procedure provided in table 1। आपने टेबल 1 देखी? टेबल दिख रही है? हाँ सर, टेबल दिख रही है। ये जो टेबल है इसमें क्या दे रखा है? इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो दे रखा है ब्रांच 1 का और ब्रांच 2। क्या आपको पता है इन्वेंट्री टर्नओवर क्या होता है? हाँ सर, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो ये दिखाता है कि आपकी इन्वेंट्री कितना फास्ट मूव कर रही है। आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट के टीचर ने यही सिखाया होगा इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में कि आपकी इन्वेंट्री कितना फास्ट मूव कर रही है। तो मुझे बताओ, क्या हमारी ब्रांच 2 के कंपैरिजन में जो ब्रांच 1 है ये फास्टर है? हाँ सर, ब्रांच 2 के कंपैरिजन में जो ब्रांच 1 है इट इज वेरी फास्टर। तो अब देखो ऑप्शंस में कौन सी चीज सही लग रही है। ये कहता है ड्यूरिंग द ईयर 23-24, कौन सा वाला साल सर? ये वाला 23-24, जो हमारी, जो हमारी ब्रांच 1 है it has moved faster than the branch 2। जो हमारी ब्रांच 1 है it has moved faster than branch 2। तो क्या ऐसा असली में हुआ है? हाँ सर, इसका टर्नओवर रेशियो ग्रेटर है, इसका टर्नओवर रेशियो ग्रेटर है than this, so obviously it is faster. अब दिल पे हाथ रख के बताना, ऐसा क्वेश्चन देख के जब आपको मैंने अभी करा दिया mtp में, क्या आप अब इन चीजों को लेके थोड़ा इम्यून फील कर रहे हो? आपको पता है वैक्सीन करके एक चीज होती है। हाँ, वैक्सीन से क्या होता है सर? वैक्सीन में यह होता है बीमारी आने से पहले बॉडी को रेडी कर दिया जाता है, बीमारी आने से पहले बॉडी को रेडी कर दिया जाता है कि कैसे इससे हमें डील करना है। तो अब अगर एग्जाम में आपको ऐसे अटपटे क्वेश्चन दिखेंगे तो आप घबराओगे? Please give me the right answer. क्या आप घबराओगे या फिर यह समझोगे कि ये इजी ही होगा, बस मेरे को डील करके चलना है? Please choose the option 1 और 2, जल्दी से बता दो, 1 या 2, कौन सा ऑप्शन चूज करते हैं सारे बच्चे? आज मैं आपको बूस्टर डोज लगाने आया हूं, ठीक है? सारे बच्चे ये बूस्टर डोज लगा के जाएंगे और कोई टेंशन की बात ही नहीं है, ठीक है? ठीक है सर, अब आ जाओ मेरे साथ 2.4 पे सारे बच्चे आ जाओ। देखो क्या कहता है, Considering the contents of email sent by the company's auditor to Mr. D, which of the following statement is likely as per the standards on auditing? सबसे पहले मुझे बताओ कौन सी ईमेल की बात हो रही है सर? ईमेल की बात क्वेश्चन में दे रखी है, ये देखो यहां पे लिखा है ईमेल। कंपनी का जो ऑडिटर है, सारे बच्चे मेरे साथ रीड करना प्लीज, जस्ट 1 मिनट लगेगा। Company's auditor has decided to use the work of Mister D. Mister D कौन है? अरे बाबा मिस्टर डी कौन है सर? मिस्टर डी है ब्रांच का ऑडिटर, ठीक है सर। ये ब्रांच के ऑडिटर को मेल भेजता है और इसको एडवाइस करता है by way of email significant accounting, auditing and reporting requirement, plus इसको बोलता है रिप्रेजेंटेशन दे। इससे इरिटेट होके, इससे इरिटेट होके और इससे अचंभित होके डी कहता है ये ईमेल सही नहीं है, डी कहता है ये ईमेल सही नहीं है। सारे बच्चे मुझे चैट बॉक्स में बताओ कौन सा ऐसे है, सबसे पहले बता दो जल्दी से। तुम क्या मिले, तुम क्या मिले। ब्रांच ऑडिटर को मैंने बोला सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग, ऑडिटिंग और रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट, ये कौन से ऐसे में हम बात करके चलते हैं, बता दो मुझे। हाँ तुम ये सब खेल लोगे, तुम कहां से हो, मैं गुजरात से हूं, यही रह गया था सुनने के लिए। ये जितने नलायक ऐसे 505 लिख रहे हैं ना, इनको यही नहीं पता इंटरनल क्या होता है, एक्सटर्नल, ठीक है। इनको लगता है जो ब्रांच ऑडिटर है ये कोई एक्सटर्नल पार्टी है जिससे हम कंफर्मेशन ले रहे हैं। Very good Nikhil Tiwari, very good Vaishnavi, Mohit, सबने एकदम सही आंसर देना शुरू कर दिया एस ए 600। तो क्या एस ए 600 में हम तीन बातें बच्चे को बताते थे सामने वाले को? हाँ जल्दी से बताओ क्या बताते थे सर? पा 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 पा। पी का मतलब क्या था? Procedures. Sir procedures for identifying inter company transaction, ठीक है सर। ए का मतलब क्या था? Areas requiring special consideration. दूसरा ए क्या है सर? दूसरा ए है accounting, auditing and reporting requirement. Very good Anshika, very good Ram Gupta, सारे के सारे अपने बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। प्रोसीजर्स, एरियाज, अकाउंटिंग। फिर जब हम उससे पूछते तुम कर लोगे, तो वो कहता है हाँ टाइम पे करके दूंगा। वो कहता है टाइम पे करके दूंगा, तो हम कहते हैं लिख के दो, हम कहते हैं लिख के दो, यानी आपने इससे रिप्रेजेंटेशन भी लेनी होती है। तो मित्रों मुझे ये बताओ इसका सही आंसर क्या होगा? सर सही आंसर होगा कि जो कंपनी का ऑडिटर है वो उसको एडवाइस कर सकता है, प्लस उससे रिप्रेजेंटेशन भी मांग सकता है। So the right answer is A, right answer is A. A कहीं ना कहीं सही हो जाएगा। क्लियर है बॉस? जल्दी से बता दो। Very good. अब आ जाओ सारे के सारे बच्चे केस सिनेरियो 3। मैं आपको एक बात बोलूं? हाँ सर बात बोलो। 4 और 5, 9 क्वेश्चन हो गए, 9 क्वेश्चन हो गए, 18 नंबर पक्के हो गए, and we are just 30 minutes into the session. चलो सर अब देखो 3.1 किसकी बात करता है। Considering the table given in the case scenario, आपने बताना है नॉन फंडेड क्रेडिट फैसिलिटी क्या है। ये तो मैं पढ़ा ही नहीं रहा, ये तो मैं पढ़ा ही नहीं रहा। अब जल्दी से सारे बच्चे बता दो नॉन फंडेड वाली कौन सी है। ये मैं नहीं बताऊंगा, आप बताओ। बैंक audit का डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन, फ्री के नंबर लूट लो लूट लो, फ्री के नंबर लूट लो लूट लो, जिसकी है हिम्मत नंबर लूट के ले जाओ। सीए एस्पिरेंट कह रहा है कल ही पढ़ा है, very very good. Letter of credit और गारंटी, क्या इसमें कोई पैसे जाते हैं? मैंने कहा नहीं, जीरो, बाबा जी का ठुल्लू, एक रुपया भी नहीं जाता। तो राइट आंसर इज डी। क्या कभी जिंदगी में सोचा था इस इतनी सी बात के 2 नंबर मिलेंगे? हे माता रानी बहुत बहुत धन्यवाद आपका कृपा बरसाने के लिए। अब आ जाओ 3.2 पे। ये क्वेश्चन देखते ही मेरी तो आंखों से आंसू आ गए कि आईसीएआई यही रह गया था बस पूछने के लिए। ये कहता है कि सीएबी का डिसीजन था to perform both test of control as well as substantive testing, ठीक है। दैट वाज टेकन आफ्टर उसने रिस्क असेसमेंट कर ली। कौन सा स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग ये टेस्ट के साथ डील करता है, कौन सा स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग टेस्टिंग के साथ डील करता है, ये भी बता दो। मैं बोल बोल के थक गया, तुम सुन सुन के थक गए, अब तुमको बताना पड़ेगा टेस्टिंग कौन से स्टैंडर्ड में आती है।
Which standard talks about testing? Keshav नलायक, अमन नलायक, सीए एस्पिरेंट नलायक, Mohit very very good, Anshika very very good, Navya very very good, Har Har Mahadev very very good. इनको आधे बच्चों को तो यही नहीं पता सर 315 बात करता है अंडरस्टैंडिंग की, ओ 330 बात करता है टेस्टिंग की। 50 बार मैंने क्लास में बोला कि 315 में क्या टेस्ट करते हैं, तो कुछ नहीं टेस्ट करते, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग लेते हैं, ठीक है। 330 में टेस्टिंग होती है पहले कंट्रोल्स की और फिर अमाउंट्स की, जिसको बोलते हैं substantive audit procedure. So right answer becomes option number B. Very good Nitin, very good Mansi. भाई साहब क्लैपिंग करा दो, जो जो बच्चे सही जवाब दे रहे हैं ना इनके लिए तो मतलब तालियां बनती हैं। बहुत बढ़िया, ए आर स्क्वायर, क्या बात है। अब आ जाओ 3.3, बस 3 क्वेश्चन 3 अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। Saurabh is unable to understand the relevance of going through the SMA. ये SMA क्या होता है फटाफट बता दो मुझे चैट बॉक्स में। What is a SMA, तभी आंसर दे पाओगे, जल्दी से बताओ। गगन तुम मेरे फेवरेट स्टूडेंट हो, पता है तुम नहीं होते तो मुझे नहीं पता मैं बैच कैसे ही लेता। स्पेशल मेंशन अकाउंट किसने बताया? अक्षता, नव्या, नानक, मोहित, बहुत बढ़िया। So the right answer is special mention account. क्या ये जो स्पेशल मेंशन अकाउंट हैं ये एनपीए बन चुके हैं क्या? क्या ये एनपीए बन चुके हैं? The answer is yes और नो, फटाफट बोलो। एनपीए नहीं बने। ये क्या एनपीए बन चुके हैं? नहीं सर, एनपीए नहीं बने, अभी ये एनपीए की दिशा में जा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं एनपीए की दिशा में जा रहे हैं। इसमें SMA 1, SMA 2 इस तरह के अकाउंट्स आते हैं। तो मुझे बताओ क्या करना है इनका। इट वुड नेसेसरीली, कौन सी चीज मोस्ट अप्रोप्रिएट है ध्यान से बताना। It would necessarily help the auditor in identifying the accounts with significant lending exposure. क्या SMA में आप अमाउंट देख के करते हो या डेज देख के? सर डेज देख के, तो अमाउंट से तो फर्क ही नहीं पड़ता। Identifying the accounts which can involve downgrading from substandard to doubtful. क्या SMA अभी एनपीए की कैटेगरी में गए हैं? नहीं, तो ये सबस्टैंडर्ड और डाउटफुल कहां से आ गए? अगला, accounts where substantial recoveries have been received. Sir कुछ पैसा नहीं आ रहा अभी, ये बस एनपीए के रास्ते जा रहे हैं। एंड लास्ट कहता है अकाउंट्स विच मे इन्वॉल्व, कहीं ना कहीं ये स्टैंडर्ड से एनपीए जा सकते हैं, कहीं ना कहीं ये स्टैंडर्ड से एनपीए जा सकते हैं। So the right answer is option number D.
Got it? Got it sir. तो जितना कॉन्सेप्चुअली चलोगे उतना मजा आएगा। अब सारे बच्चे आ जाओ, तीन एमसीक्यूज और हैं और उसके बाद ये 30 आउट ऑफ 30 वाले एमसीक्यूज पूरे कवर हो जाएंगे। सबसे पहले आता है question number 1। We the people is an NGO working for rights of citizen. Due to the nature of its activities volunteers take part in agitations. कहीं ना कहीं ये लड़ाई वगैरह करते हैं जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज के बहुत ज्यादा अजीब अजीब बातें करते हैं। इनको बहुत सारा पैसा आता है ओवरसीज कंट्रीज से। हम्म, क्या यहां पे थोड़ी थोड़ी फ्रॉड की खुशबू आ रही है? हाँ सर, फ्रॉड की खुशबू आ रही है, गड़बड़ी की खुशबू आ रही है, गलतियों की खुशबू आ रही है। क्या मैं बोल दूं रोमम ज्यादा है? हाँ सर, कहीं ना कहीं रोमम ज्यादा है। गवर्नमेंट ने रेगुलेटरी मैकेनिज्म को टाइटन कर दिया है। Finance and accounts department is headed by a experienced person, former volunteer and activist himself. However इसका कोई प्रोफेशनल और लीगल बैकग्राउंड नहीं है। मुझे बताओ, जो बंदा प्रोफेशनल और लीगल बैकग्राउंड नहीं जानता, क्या इस केस में भी रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट बढ़ जाती है? हाँ सर, नालायक केस में बढ़ जाती है। C A N is appointed as the auditor for first time. जब आप audit फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो मैं क्या कह दूं, यहां पे डिटेक्शन रिस्क भी बढ़ जाएगी। जो audit पहली बार करेगा किसी कंपनी का, तो क्या वो कंपनी को अच्छे से समझता है? नहीं सर। क्या वो कंपनी के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से जानता है? नहीं सर। तो डिटेक्शन रिस्क भी बढ़ जाएगी। तो बताओ audit रिस्क कम होगी? सर audit रिस्क पता है क्या होती है? मैंने कहा हाँ बताओ। Sir it is a combination of risk of material misstatement into detection risk. जब बाबू दोनों ही ज्यादा है तो audit रिस्क कम कैसे होगी? This situation does not provide quantitative data, तो हमको चाहिए भी नहीं। Audit risk is high, situation does not provide information about all component. सारी बात तो बता दी, सारी बात तो बता दी, डायरेक्टली लिख के दे दें क्या? तुम पता है क्या चाहते हो, मैं बताऊं ना, आधे बच्चों को तो ये लगता है सर डायरेक्टली क्यों नहीं लिख के देते, इनहेरेंट रिस्क ज्यादा है, कंट्रोल रिस्क ज्यादा है, डिटेक्शन रिस्क ज्यादा है, डायरेक्टली क्यों नहीं लिख के दे रहे, हमसे दिमाग क्यों लगवा रहे हैं? क्योंकि जब तुम सीए बनोगे और तुमको 12 लाख पर एनम की जॉब चाहिए, ये सिर्फ दिमाग वालों को मिलती है, ठीक है, तो तुमको थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, इसको जंग लग जाएंगे वरना। तो सबने एकदम सही आंसर दिया, right answer is option number C. मजा आ भी गयो, आ भी गयो सर। अब सर क्वेश्चन नंबर 2 आता है, देखो क्या कहता है। CAJ is in the process of planning the audit of a large company. Central Drug, Drugs Standard, पता नहीं क्या, एक नेशनल अथॉरिटी है, सिंपल रखते हैं, इसी में बैठ जाएंगे वरना। It is responsible for clinical trials and standards वगैरह बनाती है for imported drugs. Auditor is also considering whether to make the use of audit evidence in the previous audit. Besides वो वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन भी देख रहा है एंड सब्सटेंटिव प्रोसीजर भी देख रहा है क्या परफॉर्म करने हैं। इनमें से मुझे बताओ कौन से फैक्टर्स रेलिवेंट हैं in establishing the audit strategy. जल्दी से बताओ ये वाला आंसर का कहां से आप निकाल के लाओगे, बता दो जल्दी से।
बता दो जल्दी से। From where do you think you will get this answer? Priyal कहती है सी। आएगा कहां से, लाओगी कहां से ये आंसर? कहां पे कवर्ड है ये टॉपिक नोट्स में? Chapter number two, chapter number two audit planning में मैं आपको बार बार डिटेल में ये सारे करेक्टरिस्टिक्स पढ़ाता था। हाँ, F R F applicable, industry requirement, business segment, audit evidence obtained in previous audit, entity का टाइम टेबल, ठीक है, कि स्केड्यूल थ्री के हिसाब से रिपोर्टिंग कब होती है, ये सब देखना, मीटिंग्स ऑर्गेनाइज करना। तो ये सारी बातें आपने रीड कर रखी हैं? हाँ सर कर रखी हैं, हाँ सर कर रखी हैं। तो मुझे बताओ इसमें से कौन सी बात है जो हमारी स्ट्रेटेजी में नहीं आएगी, जो स्ट्रेटेजी में आनी चाहिए? सर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स आएंगी? आएंगी सर, इंडस्ट्री की रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट है। Specialised knowledge of pharma industry, क्या मुझे नॉलेज ऑफ फार्मा इंडस्ट्री चाहिए सेगमेंट के लिए? हाँ सर। ये बात भी, ये बात भी यहां पे लिख रखी है कि जब भी हमारे पास सेगमेंट्स होते हैं तो आपको स्पेशलाइज्ड नॉलेज चाहिए होती है। ओ भाई साहब, ये तो मजा ही आ गया, ये तो सर मजा ही आ गया। तो स्पेशलाइज्ड नॉलेज भी चाहिए हमको कहीं ना कहीं। और हमको क्या चाहिए? Audit evidence of previous audit, तो मैं बोलता ही था मम्मी रात का खाना देती है कल का पुराना, तो वो यूज हो ही जाता है। वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन भी होता है, बट क्या audit प्रोसीजर जो होते हैं वो स्ट्रेटेजी का पार्ट होते हैं? जो audit प्रोसीजर होते हैं वो स्ट्रेटेजी का पार्ट होते हैं या प्लानिंग का? बताना जरा चैट बॉक्स में, बता दो जल्दी से। वेरी गुड। ये जो सब्सटेंटिव प्रोसीजर है ये स्ट्रेटेजी का पार्ट नहीं, प्लानिंग का पार्ट होते हैं। प्लानिंग का दूसरा नाम क्या है? Nature, timing and extent of audit procedure. तो ये प्लानिंग का पार्ट होते हैं बाबा, स्ट्रेटेजी का नहीं। सो राइट आंसर क्या है? One two three four. So C becomes your right answer. Clear है? क्लियर है sir. Last MCQ, last MCQ आ जाता है। अब देखो सर क्वेश्चन थ्री क्या कहता है। CA Tarini is in the process of formulating an audit plan for conducting the audit of a company engaged in the business of dealing in commodity future. Sir commodity future का क्या मतलब होता है? वही फ्यूचर्स एंड ऑप्शन आपने सुना ही होगा, शेयर मार्केट की ट्रेडिंग वगैरह होती है। हाँ सर, वैसे ही कुछ ये काम कर रही है। तो इसमें से बताओ कौन सा अप्रोप्रिएट audit प्रोसीजर नहीं होगा। क्या मैं इसकी टर्नओवर देख सकता हूं? हाँ देख सकता हूं। अच्छा, कमोडिटी फ्यूचर्स में क्या कोई रॉ मटेरियल होता है क्या?
क्या इसमें कोई रॉ मटेरियल होता है क्या? नहीं सर, कोई रॉ मटेरियल नहीं होता। So right answer becomes option number B. यहां आपके 30 एमसीक्यूज डन डना डन डन, यहां आपके 30 एमसीक्यूज डन डना डन डन। अब दिल पे हाथ रख के बताओ एएस वाले कितने थे? सारे बच्चे जल्दी से बता दो एएस वाले कितने थे और बाकी audit वाले कितने थे? कितने क्वेश्चन मिले आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाले? दो क्वेश्चन थे, ठीक है, गिन के दो क्वेश्चन थे। एंड मैं बताऊं, जिस बच्चे ने एएस 22 और 26 कर रखे थे ना, उससे पूछना गरीबान में झांक के बोलेगा आंसर इज इजी। बहुत ही इजी एमसीक्यूज थे। एंड जो बाकी audit के भी एमसीक्यूज थे, मुझे ऐसा लगता है कि चलो मान लो, मान लो आप 3 से 4 एमसीक्यूज गलत भी कर देते हो, मैं तो कहता हूं पूरी छूट दी आपको 3 से 4 एमसीक्यूज गलत करने की, फिर भी क्या, फिर भी क्या आप 15 में से 10 एमसीक्यू भी ठीक नहीं कर सकते क्या? क्या आप 15 में से 10 एमसीक्यू भी ठीक नहीं कर सकते? सर कर सकते हैं। तो जब आप 15 में से 10 एमसीक्यू ठीक कर सकते हो ना, तो 10 into two is equal to twenty, 20 number तो आपके यहीं बन गए। अब जब मैं आपको 70 नंबर का पेपर दिखाऊंगा ना, जिसको लेके पता नहीं क्यों मुझे समझ में नहीं आया क्या हो गया था उनके साथ, अचानक ऐसे हवा मचाना शुरू कर दिया यूट्यूब पे आके, ये हो गया वो हो गया, पूरा पेपर का पैटर्न ही बदल गया। अभी जब मैं आपको ये 70 मार्क का डिस्क्रिप्टिव दिखाऊंगा ना, आपके अंदर से आवाज आएगी सर इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। 3 से 4 क्वेश्चन तो हर जगह ही ट्रिकी आते हैं ना, उसमें हवा मचाने की क्या जरूरत है मेरे भाई। हम एज अ फैकल्टी हमारा काम हवा मचाना है या बच्चों को कंफर्टेबल रखना है? सर कंफर्टेबल रखना है। हम हवा मचाएंगे तो क्या होगा बच्चों के साथ? क्या ये बात समझ आती है? जल्दी से बताओ। Is this point clear to all of you? Yes or no? Awesome. बस मुझे आपके 30 मिनट्स चाहिए, बस मुझे अब आपके 30 मिनट्स और चाहिए। 30 मिनट्स के अंदर अंदर मैं आपको सारे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस करा दूंगा। जल्दी से बताओ। Let's begin with question number 1। सारे के सारे बच्चे आ जाओ मेरे साथ यहां पे क्वेश्चन 1 पे। Let's talk about it. देखो क्या कहता है, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे, ऑब्वियस सी बात है।
अब देखो क्वेश्चन 1 क्या कहता है। डॉक्स लिमिटेड, सारे बच्चे थोड़ा सा अपना पेशेंस बना के रखना, 30 मिनट्स की बात है। Trust me you will gain as much confidence as you can, मजा आ जाएगा। देखो क्या कहता है, Docs Limited, a service provider company engaged in providing courier services pan India as well as internationally. ठीक है सर, हमको क्या करना है? It appointed an internal auditor in accordance with requirement of Companies Act during the financial year 23-24। सारे बच्चे इधर फोकस करके चलो। एनुअल टर्नओवर जो कंपनी की थी during the year 22 23 23 24 has been around 300 crore. ठीक है सर, दोनों ही सालों में 300 करोड़ रही है। अगर मैं जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन सेक आपको बोलूं, ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या पब्लिक कंपनी है? सर पब्लिक कंपनी है। जब भी पब्लिक कंपनी के लिए इंटरनल ऑडिटर की लिमिट्स देखी जाती हैं तो सेक्शन नंबर 138 में क्या लिमिट्स दे रखी हैं? सर सेक्शन 138 में लिमिट्स दे रखी हैं 50, 100, 200, 300। ठीक है, मैं ओ सॉरी मैं क्या बोल रहा हूं, 25, 50, 100, 200, क्या यही लिमिट्स दे रखी हैं? हाँ सर। तो जो आपकी टर्नओवर की लिमिट है पिछले साल की वो दे रखी है 200 करोड़। तो क्योंकि यहां पे 300 करोड़ हो गई है, इसी वजह से इंटरनल audit एप्लीकेबल है। ये मैं एक लेवल आगे गया क्योंकि हो सकता है अब आईसीआई भी हो सकता है एक लेवल आगे चला जाए, तो ये बात आपको समझ आनी चाहिए। ठीक है, ठीक है सर, रेडी। अब देखो क्या कहता है, business of the company has been profitable. कहीं ना कहीं जो कंपनी का धंधा है बहुत प्रॉफिटेबल रहा है। जी जो है हेड करता है इंटरनल audit डिपार्टमेंट को, रिस्क मैनेजमेंट एक्टिविटीज और कंट्रोल्स में हेल्प भी करता है। अब इंटरनल audit को लेके, अब इंटरनल audit को लेके आप मुझे बताओ, what is the reporting responsibility of statutory auditor specifically relation to internal audit and related matters in for the year 23-24। मुझे बताओ इंटरनल audit को लेके जो रिपोर्टिंग है ये हमने कहां सीखी है? Please tell me in the chat box. अब लगाओ दिमाग। हिंट भी दे दी है आईसीआई ने कंपनीज एक्ट को ध्यान में रखते हुए। जब भी कंपनीज एक्ट आता है इसका मतलब समझ लेना आप यहां पे कारो 2020 भी यूज कर सकते हो। Very good Nikhil, very good Anshika, very good CA aspirant. यहां आपका कारो 2020 आएगा। प्लीज अब मुझे क्लॉज भी बता दो। सर क्लॉज बड़ा सिंपल है, अनलकी 13 वाली रिलेटेड पार्टी को क्लॉज 13 में पकड़ा था, अनलकी रिलेटेड पार्टी को क्लॉज 13 में पकड़ा था। किसने? क्लॉज 14 में इंटरनल ऑडिटर ने। और इंटरनल ऑडिटर के दो सब क्लॉज क्या थे? मैंने कहा बड़े सिंपल, जो इंटरनल audit डिपार्टमेंट है, जो इंटरनल audit का डिपार्टमेंट है उसका जो साइज है सर, साइज मैटर्स। ये कहता है उसका जो साइज है it should be commensurate, it should be commensurate. Sir commensurate with what?
The size of the entity. जो एंटिटी का साइज है उसके हिसाब से कमेंसरेट होना चाहिए। प्लस और क्या होता है कि क्या आपने यहाँ पे इसकी रिपोर्ट कंसीडर करी, क्या आपने इंटरनल ऑडिटर की रिपोर्ट कंसीडर करी एज अ स्टैट्यूटरी ऑडिटर। तो दो चीजों पे आपने फोकस करना होता है सर इंटरनल audit में, क्या the internal audit department is commensurate with the nature and size of the entity. दूसरा, क्या एज अ स्टैट्यूटरी ऑडिटर आपने रिपोर्ट को कंसीडर किया। तभी कारो 2020 इतनी डिटेल में किया था। That's why we went into so much detail for CARO 2020। बस ये दो बातें लिख के आपको पूरे में से पूरे नंबर मिल जाएंगे। एक बार फटाफट देख लो सजेस्टेड आंसर में भी क्या दे ही देखा है। हाँ सर, सबसे पहले ये बोलेगा कि आपने यहाँ पे एप्लीकेबिलिटी की बात करनी है, ठीक है सर। एंड एप्लीकेबिलिटी के बाद हम क्या करेंगे, ये दो पॉइंट्स लिखेंगे जो कारो 2020। तो आपने यहाँ पे क्या सीखा सर, हमने ये सीखा कि हम यहाँ पे एप्लीकेबिलिटी, क्या यही बात भूल जाते एग्जाम में? जल्दी से बताओ चैट बॉक्स में, क्या यही बात एग्जाम में भूल जाते हैं? हाँ sir. So this is one point that you just need to consider. आपको आता है, बस एग्जाम में लिख के आना, सिर्फ रिपोर्टिंग नहीं, एप्लीकेबिलिटी के बारे में भी लिख देना कि ये जो एंटिटी है ये बस्सी प्राइवेट लिमिटेड नहीं है, ठीक है। यही चीज बस हमसे रह जाती, तो ये लिख देना ये बस्सी प्राइवेट लिमिटेड नहीं है। वेरी गुड नानक। अब देखो सर क्वेश्चन नंबर 2, ये क्या कहता है sir? Up and High Private Limited has started its export business during the year 23-24. Company was catering to the domestic market only in the past year. CAH, the statutory auditor, is of the view that company has understated the revenue by 50 lakh as per the requirement of AS9. तो क्या मैं बोल दूं ये मिसस्टेटमेंट है? Is it a misstatement? Yes sir. Discuss the responsibility of statutory auditor to communicate with management regarding the above situation. क्या मुझे मैनेजमेंट को मिसस्टेटमेंट वगैरह बतानी होती है? हाँ सर। कहाँ सीखा था हमने मिसस्टेटमेंट की कम्युनिकेशन के बारे में? सर मटीरियलिटी वाली जो मास्टर क्लास थी उसके लास्ट टॉपिक में आपने पढ़ाया था एस ए फोर फिफ्टी। हम्म, अब जब मैंने आपको एस ए फोर फिफ्टी पढ़ाया था तो क्या मैंने आपको ये बात बताई थी communication of the misstatement? Yes sir. जो भी मिसस्टेटमेंट मिलती है आप मैनेजमेंट को बताओगे और उनको बता के करेक्ट करवाओगे, और उनको बता के करेक्ट करवाओगे, तो सिंपल सी बात है, यही दो लाइन लिखनी है। हाँ, तो यही बात आपके सजेस्टेड आंसर में भी दे रखी है। तो देखो क्या कहता है, auditor shall communicate on timely basis the misstatement and request the management to correct it. तो चार में से, चार में से जो मेरा मानना है एक नंबर तो इसी का मिल गया, ठीक है सर। दूसरी चीज क्या दे रखी है क्वेश्चन में, explain the usefulness of such communication. ये बात मैं मानता हूं दिस इज समथिंग न्यू जो कहीं ना कहीं आपको नोट्स में नहीं मिलेगी। अब सर इसका कितना मार्क्स हो सकते हैं, मान लो एक से दो नंबर इसके हो गए, तो इसको लेके घबराना मत, इसको लेके घबराना मत कि सर ये वाली बात तो हम पढ़ के नहीं आए। अरे भाई जो उस टाइम पे ठीक लगे लिख देना, आधा पेज छोड़ के उस टाइम पे जो तुमको यूजफुलनेस ठीक लगती है लिख देना कि भाई हमको गलती मिली है, मैनेजमेंट से ठीक कराएंगे तो मैनेजमेंट को पता लगेगा, मैनेजमेंट को पता लगेगा क्या क्या गलतियां हो रही है और वो बाकी गलतियां वगैरह ढूंढ सकते हैं। तो जो आपको उस टाइम पे फिर ठीक लगता है ना, वो बात आप इस केस में यहाँ पे लिख सकते हो इतनी सारी थ्योरी में, ठीक है सर। अब दूसरी चीज इन्होंने क्या बोली, second part of the question, अगर मैनेजमेंट रिफ्यूज कर देता है तो आप कैसे प्रोसीड करोगे? हम टीसीडब्ल्यूजी को बताएंगे, हम कहीं ना कहीं टीसीडब्ल्यूजी वगैरह को बताते हैं। तो सर इस क्वेश्चन में हमको ये वाली बात कैसे देखनी थी, तो यहां पे आपने सबसे पहले बोलना है, सबसे पहले हमने यहां पे डिस्कस किया था कि uncorrected misstatement should be gone to TCWG, ठीक है सर। इसके अलावा आप बोलोगे आप ना मैनेजमेंट से रीजन समझना, आप मैनेजमेंट से रीजन समझना कि वो गलती ठीक क्यों नहीं कर रहे, why are they not making the correction, plus कहीं ना कहीं उनके मन में चोर तो नहीं है, कहीं ना कहीं मैनेजमेंट बायस तो नहीं है, and evaluate whether the financial statements are free from material misstatement और नॉट। तो ये आपने एक बेसिक सी बात ध्यान रखनी है। अब ये जो छोटी सी चीज है ना, इसके ऊपर भी आप देख लो आईसीएआई क्वेश्चन पूछता है तो कई बच्चे ऐसे बोलते हैं कि सर हम कौन सा पार्ट छोड़ के जाएं। भाई सब इंपॉर्टेंट है, सब इंपॉर्टेंट है। जो भी नोट्स है ना, एटलीस्ट ये वाले क्वेश्चन पे मैंने आपको क्या कहा था, प्रैक्टिकल आईसीएआई पूछ सकता है, तो वही आईसीएआई ने किया, आपसे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ लिया। अब ऐसे केस में just you need to give your best, जितना आपको ध्यान में आ रहा है वो लिख के आओ, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में कई सारे एरियाज मिलेंगे जहां से आप डायरेक्टली नंबर बटोर सकते हो। तो मैं बोल दूं ये इस क्वेश्चन का पहला एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन आप कह सकते हो जो कहीं ना कहीं एप्लीकेशन बेस्ड था। जितने भी एप्लीकेशन बेस्ड है मैं मार्क करके चलूंगा ताकि इस पेपर के एंड में मैं आपको गिनवा सकूं कि ये कितने थे, ठीक है। तो आपको थोड़ा कंफर्ट आएगा कि how we need to deal with the paper, ठीक है। अब आ जाओ सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर सी पे। Prudent Industries Private Limited has incurred and fully spent for the first time CSR expenditure amounting to 14.50 lakh. ठीक है sir. Expenditure was spent for women empowerment through a implementing agency which was not a related party. As per the law provisions, it was required to spend 14 lakhs. खर्चा कितना करना था? 14 लाख। खर्चा कितना किया? 14.50 लाख। आप बताओ इस इंफॉर्मेशन को कैसे डिस्क्लोज करोगे इन द शेड्यूल 3? ये कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है सारे बच्चे बताना एक बार चैट बॉक्स में, जल्दी से बता दो। Which chapter question this is? Audit of items of the financial statement. और इसमें शुभम सर ने आपको किस पे फोकस करने को कहा है? इसमें शुभम सर ने आपको किस पे फोकस करने को कहा है?
जल्दी से बता दो। ये कहता है डिस्क्लोजर के बारे में बताओ एज पर स्केड्यूल 3। नालायक, कारो 2020 कहां से आया? अरे कारो 2020 इज अबाउट audit reporting. ये पूछ रहा है डिस्क्लोजर इन स्केड्यूल 3, तुम जा रहे हो रिपोर्टिंग की राह, की करा तुसी? सर आपने कहा है डिस्क्लोजर पे फोकस करो, तो मैं बोल बोल के थक गया, तुम सुन सुन के थक गए। हम हमेशा परेशान रहते हैं कि हमारा बाकी chapter of audit of item office में क्या करें। अरे यार जो मैनेजेबल है वो तो करके जाओ, जो मैनेजेबल है वो तो करके जाओ। सारे बच्चे अभी कसम खाओ कि डिस्क्लोजर में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। mtp 1 में डिस्क्लोजर आया, पूरी आरटीपी में audit of items of FS में डिस्क्लोजर भरा हुआ है, तो यार डिस्क्लोजर इज वेरी इंपॉर्टेंट। वो नन्ही सी जान सबसे आसान, उसको सबसे पहले अच्छे से करके चलो। That is more than enough for you to score well in the exam. अब अगर आप इसका सजेस्टेड देखोगे तो जो मैंने आपको डिस्क्लोजर में सारे पॉइंट्स बताए थे ना, वही पॉइंट्स लिख रखे हैं, बस इनके आगे निल एन ए निल एन ए वही कर रखा है, पूरा नोट से कवर्ड है। You are getting the point और नॉट? इसीलिए आज मैं mtp लेके आया हूं कि अभी भी आपके पास एक महीना है, कुछ चीजें ऐसी है जिनको आपको अच्छे से फोकस करके चलना है। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर? अब आ जाओ सारे के सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर डी पार्ट पे। देखो क्या कहता है, CA Tripad based in New Delhi is the external auditor of Lap of Nature a firm since last 3 years. 3 साल से ये एक्सटर्नल ऑडिटर है। सारे बच्चे मुझे बताओ, 3 साल से अगर आप किसी कंपनी के साथ ऑडिटर हो तो क्या मैं बोल दूं एक लॉन्ग एसोसिएशन बन गई है? जब भी लॉन्ग एसोसिएशन बनती है तो एक फेमिलियरिटी थ्रेट की खुशबू आती है। ठीक है sir. Firm is engaged in the business of tourism services including holiday packages. Plus इसने ऑडिटर और उसके टीम मेंबर्स को भी फ्री हॉलीडे दी एक हफ्ते के लिए हर साल अपने premium resort in the Ooty. सारे बच्चे मुझे एक बात बताओ, company has also booked free air travel. भाई साहब रूम भी दे दिया, ट्रेवल भी दे दी। Why chartered accountant is not acting ethically? क्या आप इसका आंसर लॉजिकली लिख सकते हो? जल्दी से बताओ, क्या आप इसका आंसर लॉजिकली लिख सकते हो? हाँ सर लिख सकते हैं। जब भी आप गिफ्ट्स और हॉस्पिटैलिटी एक्सेप्ट करते हो, जब भी आप गिफ्ट्स और हॉस्पिटैलिटी एक्सेप्ट करते हो तो it is a familiarity threat, क्योंकि आप ये सब चीजें एक्सेप्ट कर रहे हो तो that means chartered accountant is wrong. Very easy sir. How are familiarity threats created in above situation? बहुत ही सिंपल है। फ्री में तुम रिजॉर्ट दे रहे हो, फ्री में तुम एयर ट्रेवल दे रहे हो, ये बात बस आपने लिखनी है। यही तो क्वेश्चन इंग्लिश के कॉम्प्रीहेंशन में आते थे बचपन में, जो आपको इंग्लिश का कॉम्प्रीहेंसिव पैकेज मिलता था, हाँ यही तो करना होता था। पूरी केस स्टडी दे दी, अब उसमें से 2 पॉइंट चुन के लिख दो कि कैसे फेमिलियरिटी थ्रेट हुआ। जैसे ही आपको हॉस्पिटैलिटी मिली, वो हॉस्पिटैलिटी के एग्जांपल लिख दो, free air, free air travel, free tourism package.
यस और नो? यस सर। आईसीआई ने क्या लिख रखा है? मैंने कहा यही लिख रखा है, firm is providing free hospitality, fundamental principles are violated, it is impairing the objectivity of the auditor. कहीं ना कहीं ऑडिटर की ऑब्जेक्टिविटी इंपेयर हो रही है। अब दूसरा सर, ऑब्जेक्टिविटी क्यों इंपेयर होगी? बिकॉज अब यहां पे कहीं ना कहीं बायसनेस आएगी, अनड्यू इन्फ्लुएंस आएगी, ठीक है सर। दूसरा आपने दो एग्जाम्पल बताने थे, तो आप बोलोगे भाई ऑडिटर विल बी एंडिंग, ये एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक minute. Auditor has formed relationship that may end being too sympathetic to the client interest. ये लाइन कहां से आई बताओ जल्दी से, ये लाइन कहां से आई? नालायक, नोट्स में से तो आएगी, बट ये आई कहां से, कैसे आपके दिमाग में आएगी यही लाइन लिखनी है? नोट्स की लाइन तो ठीक है, why only this line, why not any other line? Very good Nandini, ये नंदनी नाम की लड़कियां हमेशा ही इंटेलिजेंट होती हैं। सर फैमिलियरिटी थ्रेट की डेफिनेशन है, फैमिलियरिटी थ्रेट की डेफिनेशन है। तो मेरे दोस्त जब भी ऐसा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए, जब भी ऐसा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए तो कैसे डील करना है मैं बताऊं? हाँ सर बताओ। आप यहां पे लिखो फैक्ट्स ऑफ द केस। दूसरा आपका जो भी टॉपिक पूछा है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे फैमिलियरिटी थ्रेट, उस टॉपिक की अगर आपको कोई डेफिनेशन आती है तो वो डेफिनेशन लिख के दो। एंड फिर जो क्वेश्चन की डिमांड है, जो क्वेश्चन की डिमांड है वो डिमांड आपने पूरी करके देनी है। जैसे इन्होंने यहां पे डिमांड दी कि due to the free hospitality, इस वजह से फैमिलियरिटी थ्रेट क्रिएट हुआ। तो ये आपका एक तरीका बन जाता है to handle such type of question. यहां हमारा क्वेश्चन वन कंप्लीट होता है एंड ट्रस्ट मी यही ढंग का क्वेश्चन था, यही एक इकलौता क्वेश्चन था जिसको आप बोल सकते हो yes it was little bit higher on practical side. अब सारे बच्चे क्वेश्चन टू पे आओ, मैं तुमको फील दिलाता हूं बढ़िया वाली। क्वेश्चन टू देखो सर कितना बड़ा क्वेश्चन है, सर ये तो बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, अभी तुमको मजे कराते हैं। इधर देखो, mention any four financial events or condition that can cause significant doubt on entity's ability to continue as a going concern. मुझे बताओ डायरेक्ट या प्रैक्टिकल क्वेश्चन? सर ये तो डायरेक्ट है, ये तो डायरेक्ट है। अब ये जो फोर फाइनेंशियल इवेंट्स हैं क्या आपको क्लास में याद करवाए गए हैं? हाँ सर, एक लाइबिलिटी वाले पॉइंट, एक लॉसेज वाले point, net liability, current liability position. अब लाइबिलिटी में लॉन्ग टर्म भी आती है, शॉर्ट टर्म में क्रेडिटर आते हैं, तो inability to pay the creditors on due dates, फिर उन्होंने अपना फाइनेंशियल सपोर्ट विड्रॉ कर लिया, लॉसेज में substantial operating losses, negative cash flow, ये तो बड़ा ही सिंपल है। हाँ तो चार नंबर फ्री के, इसकी तो कोई बात ही नहीं कर रहा, ठीक है सर।
उसके बाद सर आता है B part, adequate planning benefits the audit of financial statement. ICAI directly क्या पूछ रहा है? audit प्लानिंग के बेनिफिट्स बताओ। क्या क्लास में इसका भी रट्टा लगवाया था? हाँ, ये भी सारे पॉइंट्स बताए थे कि सर audit प्लानिंग से आपको इंपॉर्टेंट एरियाज पता चलते हैं, प्रॉब्लमेटिक एरियाज पता चलते हैं, प्लस प्लानिंग से क्या फायदा होता है, बाकी फंक्शंस पूरे हो जाते हैं। बाकी फंक्शंस में क्या आता है? ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग में डी एस आर दो तीनों आ जाते हैं, डायरेक्ट, सुपरवाइज, रिव्यू। और कंट्रोलिंग का जमाना चला गया, कोऑर्डिनेशन की बात होती है। क्या ये भी फ्री के 4 नंबर? हाँ सर ये भी। अरे बाबू मेरा पेन, मेरा पेन, मेरा पेन कहाँ गया? ये रहा सर, ये भी 4 नंबर पूरे हो गए। अब थर्ड पार्ट पे आ जाओ। Auditor carries out his work by obtaining the evidence through performance of audit procedure. There are practical and legal limitations. Give one example of practical and legal limitation. क्या ये क्वेश्चन भी हमने नोट्स में कवर कर रखा है? दिल पे हाथ रख के बोलना, रिवीजन में भी तमीज से करवाया था। मेरा देश, मेरा देश, मेरा देश, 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 मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है, ये देखो। Practical and legal limitation, RTP November 21, RTP November 22। Practical limitation क्या है? हम सब कुछ टेस्ट नहीं कर सकते, यही प्रैक्टिकल लिमिटेशन है। लीगल लिमिटेशन क्या है कि मैनेजमेंट एविडेंस नहीं देगा, प्लस वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं देगा और हम उसी के ऊपर निर्भर हैं, तो this is a legal limitation. यही दो एग्जाम, यही दो एग्जाम्पल दो, 3 नंबर ले जाओ। You are getting the point और नॉट? यस सर, 3 नंबर का क्वेश्चन है, बस ये दो एग्जाम्पल आपने दे के आने हैं। अब आता है सर डी पार्ट, मैं इसका आंसर भी आपसे अभी निकलवाऊंगा, ठीक है, इधर फोकस करना। ये कहता है GSTN is a not for profit limited by shares company. 50% of the share holding is with the union government, बाकी 50% स्टेट गवर्नमेंट के पास है। सारे बच्चे बताओ, ऐसी कंपनी जिसका 50% सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, 50% स्टेट गवर्नमेंट के पास है, इसको मैं क्या नाम दूं? बताना जल्दी से, क्या नाम देते हो ऐसी कंपनीज को? वेरी गुड जान्या सर, ऐसी कंपनीज को आप नाम देते हो गवर्नमेंट कंपनी। ये बिक गई है government. Company provides IT infrastructure and services to various stakeholders, including the governments and taxpayer. Company's operation since the past few years. Who appoints the auditor of such company? जल्दी से बताओ, कौन है वो जो इस कंपनी का ऑडिटर अपॉइंट करता है? उस भले आदमी का नाम बताओ जो सी से शुरू होता है, जी पे खत्म होता है, बीच के लेटर्स भरो। C and A G, controller and auditor general of India. Plus क्या वो कोई डायरेक्शंस दे सकता है? ये डायरेक्शंस वाला सेक्शन क्या शुभम सर ने कोई पढ़ाया था?
143 sub section 5, 143 sub section 5 हमने बात करी थी रो-, रोहित शेट्टी वाले सेक्शन की कि सीएनएजी डायरेक्शंस दे सकता है, उस पे आप अपने एक्शंस लेंगे। एक्शंस का जो इंपैक्ट है, एक्शंस का जो इंपैक्ट है on the financials and audit, वो भी आप डिस्क्लोज करके चलते हो। यस और नो? Yes sir. तो यही बेसिक बेसिक बात दोस्त आपको ध्यान में रख के चलनी थी कि आप कहीं ना कहीं सीएनएजी से डायरेक्शंस ले सकते हैं। एंड वो अपनी रिपोर्ट में क्या लिखेगा सर? अपनी रिपोर्ट में तीन चीजें लिखेगा, जल्दी से बताओ क्या? डायरेक्शन, डायरेक्शन पे एक्शन, एक्शन का इंपैक्ट। तो ये आपका रोहित शेट्टी वाला जो सेक्शन है वो आपने बस मेंशन करके चलना है। गॉचा गॉचा सर। अब बताओ क्वेश्चन 1 के बाद 2 करके कैसा लगा? Now how is the feeling? मस्त, झकास, यस और नो? यस सर। आ जाओ मेरे साथ। Now come to question number 3। मैं बता रहा हूं, मैं सारे क्वेश्चन ऐसे हैं, सारे क्वेश्चन अब तुमको ऐसे दिखाऊंगा, बस 1 में इन्होंने थोड़ा मसाला ज्यादा डाल रखा था। Now let's start with question number 3। बस Suniti, a CA student, is a part of engagement team conducting the audit of a company, Tim Private Limited. ठीक है sir. According to the audit program, she is responsible for verifying the purchases and PP items appearing in the books. जो भी है वो सब उसको देख के चलना है। She has also been given the responsibility to get a written representation. And उसको पता है क्या पता चला, इधर देखो, one purchase bill amounting to 5 lakhs pertaining to this company has been entered in the books of Tim Private Limited. ये कहती है दो कंपनीज हैं, एक तो टिम प्राइवेट लिमिटेड है, एक टिम इंडस्ट्री है। तो जो टिम इंडस्ट्री का बिल है वो टिम प्राइवेट लिमिटेड में है। इन दोनों में बस टिम टिम कॉमन है, आगे का डिफरेंट है। ठीक है सर। मैनेजमेंट ने रिफ्यूज कर दिया to provide a written representation and she has brought it to the knowledge of engagement partner who has decided to use such lack of representation as a audit evidence. आप मुझे बताओ क्या ये दोनों जो बातें ऊपर दे रखी हैं ये audit एविडेंस है, प्लस आप इसकी रीजनिंग बताओ। मैं एक बात बोलूं सर? हाँ सर बात बोलो। audit एविडेंस क्या होता है सर? इंफॉर्मेशन। audit एविडेंस क्या होता है? इंफॉर्मेशन जिसको यूज करके आप कंक्लूजन ड्रॉ करते हो। हाँ सर। तो क्या यहां पे आपको एक कंक्लूजन मिल रहा है कि जब आपने एंटिटी का परचेज बिल देखा तो परचेज बिल देख के पता चला ये एंटिटी की परचेजेस ही नहीं है, ये तो एंटिटी की परचेजेस ही नहीं है, तो किसी और एंटिटी की परचेजेस है। हाँ सर। दूसरा, जब मैनेजमेंट रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रही तो ये किसका एविडेंस दे रहा है सर? ये कहीं ना कहीं एविडेंस दे रहा है अबाउट Lack of integrity. कहीं ना कहीं मैनेजमेंट चोर है, इस इंटीग्रिटी की लैक का हमको एविडेंस मिल रहा है। ये एक्सप्लेनेशन मैंने क्लास में दी थी। This was the same explanation I gave you in the class sir, but क्या ये बात नोट्स में लिखी है? क्या ये बात नोट्स में लिखी है? तो मैं आपको नोट्स में ना हमेशा एक एरिया देता हूं जिसको मैं बोलता हूं रीड करके जाना। सर रीड करके जाना, इसका मतलब यह है कि इस पे प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। तो एक बार आप अपने एस ए 500 के नोट्स देखो ना, देखो क्या कहता है। audit एविडेंस, जब मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ाया था ना sufficiency and appropriateness of evidence, इसके लास्ट के दो पॉइंट देखो। It comprises both of information which supports and corroborates the management assertion, जो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट की असर्शन का साथ देती है, प्लस जो कॉन्ट्राडिक्ट करती है द असर्शन। तो अभी जो हमने पहला एग्जाम्पल पढ़ा, अभी जो हमने पहला एग्जाम्पल पढ़ा सर इस क्वेश्चन में कि किसी और का बिल हमारे उसमें आ गया, तो क्या मैं बोल दूं ये तो एंटिटी को पर्टेन ही नहीं करता, ये तो एंटिटी के केस में अकर ही नहीं हुआ, ये तो अकरेंस वाली असर्शन को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। हाँ, तो ये आप audit एविडेंस में यूज कर सकते हो। मजा आ गया सर। दूसरी चीज जो यहां पे लिखी है ऐसे 500 में, आप ध्यान से अगर पढ़ोगे तो क्या लिखा है, in some cases absence of information, जैसे कि मैनेजमेंट ने रिप्रेजेंटेशन नहीं दी, वो भी एक audit एविडेंस बन जाता है, वो भी एक audit एविडेंस बन जाता है। तो मित्रों मैं कह कह के थक गया, तुम सुन सुन के थक गए। जब भी ये इस तरह की बातें दे रखी होती है और मैं कहता हूं रीड करके चलो, तो रीड करने का मतलब क्या इग्नोर कर देना है क्या? क्या हम ये सारी बातों को इग्नोर करके एग्जाम में पहुंच जाए या हमको समझ के चलना पड़ेगा? सर इन बातों को आपको समझ के एग्जाम में जाना पड़ेगा, ताकि अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है इस तरह का, you are able to deal with it. कहीं ना कहीं आप इन चीजों को डील कर पाओ, क्योंकि मैं चाहता हूं आप सबसे अच्छे नंबर स्कोर करो। पूरे इंडिया में जो बेस्ट नंबर आने चाहिए आप सबके आने चाहिए, और उससे ज्यादा मतलब मुझे लगता है और कोई मेरी आपसे मनोकामना नहीं है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अभी आपके पास 3 दिन है audit करने के, ठीक है? तो जब 3 दिन है ना, कोई कमी मत छोड़ के जाना। You people are getting the point और नॉट? जल्दी से पानी के 2 घूंट लगाओ। आ गए सारे बच्चे मेरे साथ? Yes sir. अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये अच्छा क्वेश्चन था ना? हाँ सर, इसको सारे बच्चे मार्क कर लो। Another I can say application based question. ये एक और बढ़िया एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन मिल गया, मजा आ गया सर। जो पहली बारी में थोड़ा सा टफ है क्लिक करने के लिए। अब देखो बी पार्ट क्या कहता है। B is the statutory auditor of a boom payment bank. Very good. Bank regulator has imposed certain restrictions on the bank from accepting new deposits due to the non-compliance with KYC. There is a material uncertainty hmm, regarding the outcome of such restriction. Auditor ने conclude किया कि going concern basis तो appropriate है, but material uncertainty है। तो जब भी ऐसा केस होता है material uncertainty and going concern appropriate है, तो हमको क्या चाहिए सर? हमको 4 डिस्क्लोजर्स चाहिए।
हमको चार डिस्क्लोजर्स चाहिए। हमने ऐसे 570 में सीखा था क्या क्या डिस्क्लोजर चाहिए। सबसे पहले तो सर डिस्क्लोजर जिससे कहीं ना कहीं सामने वाले को चिंता हो। चिंता यानी कौन से इवेंट्स और कंडीशंस हैं जिनकी वजह से मटेरियल अनसर्टेनिटी है, ठीक है सर, इससे आदमी की जो चिंता है वो बढ़ेगी। अब इन इवेंट्स और कंडीशन में मैनेजमेंट ने क्या बनाया सर? मैनेजमेंट ने बनाया प्लान, तो चिंता कम हो गई, तो कहीं ना कहीं सामने वाले की चिंता कम हो गई। अब चिंता वापस कैसे बढ़ाऊं? बोल दो प्लान तो है, प्लान तो है, बट अभी भी मटेरियल अनसर्टेनिटी के बादल छाए हुए हैं। एंड क्योंकि मटेरियल अनसर्टेनिटी है तो वो कौन सी लाइन आती थी? वो कौन सी लाइन आती थी? एसेट और लायबिलिटी वाली लाइन। एसेट और लायबिलिटी वाली लाइन सर, एसेट और लायबिलिटी वाली लाइन क्या कहती थी? Entity may be unable to realise the assets and pay off the liabilities in normal course of business. कहीं ना कहीं एंटिटी अपने एसेट्स रियलाइज नहीं कर पाएगी, लायबिलिटीज पे ऑफ नहीं कर पाएगी नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस। और अगर एंटिटी ये डिस्क्लोजर दे देती थी, पूरा होलिस्टिकली कवर कर रहा हूं कॉन्सेप्ट, तमीज से सुनो, अगर एंटिटी ये डिस्क्लोजर दे देती थी तो आप कौन सा सेक्शन डालते थे बताना जरा। Which section do you use to add in your audit report? बताओ। मुर्ग सेक्शन। कहीं ना कहीं इस केस में हम मुर्ग सेक्शन डालते थे। बट अगर डिस्क्लोजर ही नहीं है, बट बाबू अगर डिस्क्लोजर ही नहीं है सर, अगर डिस्क्लोजर नहीं है यानी आप ऐसा बोलते थे there is a inadequate disclosure, तो हम इस केस में क्वालिफाइड या एडवर्स ओपिनियन देंगे। और जो हमारा बेसिस है, जो हमारा बेसिस है, जो रीजनिंग है, उसमें बस इतना बोलेंगे मटेरियल अनसर्टेनिटी तो है, मटेरियल अनसर्टेनिटी तो है, बट बाबा डिस्क्लोजर नहीं, बट बाबा यहां पे डिस्क्लोजर नहीं। तो इस क्वेश्चन में सर क्या है? Did not make adequate disclosure. तो अगर एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है तो इसका आपकी इंपैक्ट क्या है रिपोर्ट पे? सिंपल सी बात है, क्वालिफाइड और एडवर्स, प्लस जो बेसिस है वो बता देना कि मटेरियल अनसर्टेनिटी तो थी बट डिस्क्लोजर नहीं। अब सारे बच्चे क्वेश्चन टू पे आ जाओ। टू का ए भी हो गया, टू का बी भी हो गया, सी पे आओ। आपने एक audit प्लान बनाना है जो डिस्क्राइब करेगा audit प्रोसीजर। तीन audit प्रोसीजर क्या होते थे बता दो जरा। तीन audit प्रोसीजर क्या होते थे sir? RAP, FAP, others. RAP, FAP, others, यही तीन audit प्रोसीजर हम डिस्क्राइब करते थे। तीन नंबर का question, free free free. Description of the audit plan क्या होता है sir? Description of the audit procedure, RAP, FAP and others. ICAI का सजेस्टेड देख लो, आईसीएआई का सजेस्टेड देख लो, सिर्फ यही तीन बातें लिखी हैं और तीन नंबर फ्री के, और तीन नंबर फ्री के। ये दूसरी बार प्लानिंग का क्वेश्चन आया है, ये दूसरी बार प्लानिंग का क्वेश्चन आया है। पहला क्वेश्चन क्या था? बेनिफिट्स ऑफ प्लानिंग। दूसरा आया है डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोसीजर। क्या आपका चैप्टर 2 प्लानिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है? Yes sir, very very important from exam point of view. बहुत आसान है, बहुत स्कोरिंग है, इसमें कोई भी कमी मत छोड़ के जाना, सीधा सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ठीक है सर। अब आ जाओ D part, what is meant by audit documentation plus auditor के ऑब्जेक्टिव क्या है। Again a direct question from your chapter number 3 audit documentation, 3 number free के, 3 नंबर फ्री के। अगेन मेरा आप सबसे सवाल, क्वेश्चन नंबर 3 करके अब कैसा लगा? क्वेश्चन नंबर 3 करके अब कैसा लगा तुमको? 4 5 6, बस 3 क्वेश्चन और रह गए हैं। पूरे क्वेश्चन में सिर्फ ए पार्ट थोड़ा ढंग का था, B C D very very easy. Good boy, good girl. Now comes question number 4A। अब सर 4A किसकी बात करता है, ध्यान से समझना। 4 कराने से पहले मैं आपको 5 पे ले चलूं? हाँ सर 5 पे चलते हैं। 4 करने से पहले let's move to question number 5। 5 और 6 पहले करते हैं, 4 लास्ट में मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है? ठीक है सर, 5 की बात करते हैं। 5 किसकी बात करता है? W T private limited is engaged in the धंधा ऑफ मैन्युफैक्चरिंग अ प्रोडक्ट, ठीक है सर। इस पे जीएसटी लगता है 5%। प्लीज फोकस करो ना, बस 10-15 मिनट की बात और है और कुछ नहीं। इनपुट रॉ मटेरियल जो है उस पे सर कितना जीएसटी है? 12% और 18%। तो मुझे एक बात बताओ, आउटपुट पे जीएसटी कितना है? 5%। इनपुट पे जीएसटी कितना है? अट-, 12 और 18। तो क्या मैं बोल दूं मेरा इनपुट का जो जीएसटी पड़ा होगा वो हमेशा ज्यादा पड़ा रहेगा, आउटपुट का कम होगा। तो जब इनपुट का जीएसटी ज्यादा है, आउटपुट का कम है, तो मुझे क्या लेना पड़ता है सर? मेरे केस में एक एसेट क्रिएट हो जाता है आईटीसी क्रेडिट, और उसका रिफंड वगैरह लेना पड़ता है। तो ये कहता है आईटीसी इकट्ठा हो गया 60 लाख रुपए का at the end of the year in your ECL, and it is refundable to the company under the GST law. How would the above amount of 60 lakh reflected in the balance sheet? सारे बच्चे बताओ ये 60 लाख की जो अमाउंट है ये बैलेंस शीट में कहां आएगी, बताना जरा, मजा आ जाएगा मुझे अगर आप लोगों ने सही जवाब बता दिया। एसेट में आएगी, लायबिलिटी में आएगी, और अगर किस जिसमें भी जाएगी उसमें कहां जाएगी? 60 lakh is a asset, very good. ये जो एसेट है ये नॉन करंट है या करंट एसेट्स है? नॉन करंट है या करंट एसेट है? एक साल के बाद मिलेगा मियां या एक साल से पहले, ये बताओ हमको।
करंट एसेट है। वेरी वेरी गुड। अब ये करंट एसेट में भी किसमें जाएगा? कंप्यूटर जी आपके सामने ऑप्शंस रहे स्क्रीन पे। क्या ये जाएगा इन्वेंट्री में? नहीं। क्या ये जाएगा ट्रेड रिसीवेबल में? नहीं। विशाल ने बिल्कुल सही बोला सर, सारे ऑप्शंस को हटाने के बाद बचता है अदर करंट एसेट्स। सारे ऑप्शंस को हटाने के बाद बचता है अदर करंट एसेट। तो आपने अदर करंट एसेट लिखा तो चार में से एक नंबर तो इसी का मिल गया, चार में से एक नंबर तो इसी का मिल गया। वेरी वेरी गुड। अब सर उसके बाद कहता है क्या audit प्रोसीजर आप करोगे to check this above balance. Logically सोचना, लॉजिकली सोचना, अगर मुझे एंटिटी का आईटीसी चेक करना है तो ये आईटीसी होता कहां है? जीएसटी पड़ा है, हाँ, तो आईटीसी का एक लेजर होता है, तो आप एंटिटी का जो आईटीसी का लेजर है वो देख लो, प्लस आप एंटिटी आईटीसी कितना क्लेम कर रही है वो कहां से देख सकते हो सर? एंटिटी की जीएसटी की रिटर्न से। तो आईटीसी का लेजर देख लो, जीएसटी की रिटर्न देख लो, प्लस एंटिटी ने रिफंड लेना है अभी जस्ट आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च, तो आप एंटिटी के बैंक स्टेटमेंट भी देख सकते हो। तो मैं आपको एक बात बोलूं ना, ये कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है सर? ये है आपका audit of items of FS. Audit of items of FS, ये पूरा चैप्टर ही ना इसी तरह चलता है, ये पूरा चैप्टर ही इसी तरह चलता है कि आपने हम अपना ना थोड़ा दिमाग लगाना है कि जैसे ही ऐसा क्वेश्चन आए इसके लिए आप प्रिपेयर करके क्या ही जाओगे। लॉजिकली बस आप सोचना कि इसमें आप क्या-क्या देख सकते हो। तो आप एंटिटी का आईटीसी का लेजर देख लो, आप इनकी जीएसटी की रिटर्न्स देख लो, और जो आपका बैंक स्टेटमेंट है ये सब आप देख सकते हो। एंड ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा, ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। देखो इन्होंने क्या-क्या लिख रखा है। ये कहता है कि भाई साहब सिंपल सी बात है, हम कहां पे थे? क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ गए थे। Yes sir. Other current assets, इसका तो एक नंबर मिल गया, इसको अंडरलाइन करके आना, फ्री के नंबर है। अब ये कहता है आपने क्या-क्या देखना है सर? ये कहता है कि आप एंटिटी का सबसे पहले कहता है जीएसटी की रिटर्न देख लो, ठीक है सर, बैंक स्टेटमेंट देख लो, और उसके बाद सर ये कहता है कि आपने देखना है कि ये जो अमाउंट है ना ये जीएसटी पोर्टल से भी ट्रैक होनी चाहिए। तो अगर आप चाहो तो एंटिटी का जीएसटी पोर्टल वगैरह देख सकते हो। अब पता है क्या है, जितना क्रिएटिव आप एग्जाम में हो सकते हो ना, उस क्रिएटिविटी के हिसाब से आप इस क्वेश्चन को डील करोगे। और लास्ट में मुझे बस एक बात बताओ, इस क्वेश्चन को आप प्रायोरिटी पे करोगे एग्जाम में, या इसके लिए दो से तीन पेज, दो से तीन पेज छोड़ के लास्ट में करोगे? मुझे बता दो चैट बॉक्स में, मजा आ जाएगा। आज हम आंसर लिखना सीख रहे हैं, किस तरह से पेपर अटेम्प्ट करना है लास्ट में। Very very good, this is not your priority बाबा। जो क्वेश्चन एकदम अच्छे से आते हैं, शिद्दत से आते हैं, पता है ये क्वेश्चन लिखते ही एग्जामिनर पूरे में से पूरे नंबर देगा, उन क्वेश्चंस को सबसे पहले करना है। ये क्वेश्चन अपनी साइड में नहीं है, ये क्वेश्चन तो तुक्का है कि अगर तुक्का लग गया तो भाई मिल जाएंगे चार में से चार, चार में से तीन, चार में से दो। तो ऐसे क्वेश्चंस को एकदम लास्ट में करना है, सबसे पहले मत करना, ठीक है? ठीक है बॉस। अब सर आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। ये एक बस ढंगा क्वेश्चन था, बाकी सारे अब आपको मैं दिखाऊंगा बुक से हैं। अब देखो सर ये वाला क्वेश्चन क्या है, ये कहता है 315 का काम है identify and assess the risk of material misstatement. तो आप मुझे बताओ आप क्या एक्टिविटीज परफॉर्म करते हो to for the purpose of identifying and assessing the risk of material misstatement. क्या मैं बोल दूं ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है? क्या मैं बोल दूं ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है? वो जो हम 4 स्टेप प्रोसेस पढ़ते हैं, identifying the risk, assess the risk, match the following की रिस्क है तो कंट्रोल है, और लास्ट पॉइंट में याद है मैं भूकंप वाला एग्जांपल देता था, याद है मैं आपको भूकंप वाला एग्जांपल देता था, भूकंप से डर नहीं लगता, कल आने वाले 8 तीव्रता के भूकंप से डर लगता है, यानी लाइकलीहुड और मैग्नीट्यूड। यही बात हम चैप्टर 4 में भी कवर करके चलते हैं। सर क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो सर? देखो भाई साहब, for the purpose of identifying and assessing the risk of material misstatement, RTP November 20, auditor क्या करेगा? Identify the risk, assess the risk and relate the risk with relevant control, likelihood और मैग्नीट्यूड। सीधा सीधा क्वेश्चन है और कुछ करके जाने की जरूरत नहीं है, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, सीधी सीधी बस आपने ये बात लिखनी है। इससे ज्यादा डायरेक्टली आईसीएआई नहीं पूछ सकता, और ये बात भी ना आपके क्वेश्चन बैंक में कवर्ड है। Direct question from the question bank, same question, similar question आपको क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा। ठीक है बॉस, ठीक है सर। अगला सवाल ये पूछता है, आप कैसे वेरीफाई करोगे inventory of food and beverage at a hotel? Hotel किया था? हाँ सर, सबसे पहला टॉपिक जो हमने स्पेशल audit में पढ़ा था होटल ही पढ़ा था। और इन्वेंट्री को लेके हमने क्या डिस्कस किया था सर? इन्वेंट्री को लेके हमने डिस्कस किया था इसकी चोरी होना बहुत आसान है, तो सबसे पहले इसकी डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए, नहीं डॉक्यूमेंटेशन से पहले इसकी चाबी होनी चाहिए, और जो चाबी है वो रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर के पास रखो, जो भी इसका मूवमेंट है इसको डॉक्यूमेंट करो। और हम इसकी वैल्यूएशन की बात करते थे कि कोई रजिस्टर्ड वैल्यूअर इसको वैल्यू करेगा। तो कोई भी तीन बातें, कोई भी तीन बातें आप कर सकते हो एंड ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। Let me tell you, hotel is very important for this coming exam. Hotel को तो एकदम अच्छे से करके जाना, अगर किस्मत अच्छी रही तो होटल से ही क्वेश्चन आएगा, ठीक है। So don't miss it. Even मैंने आपको 7 से 8 मिनट की इसकी रिवीजन वीडियो दे रखी है, 2 बार 3 बार देखोगे अपना पूरा होटल दिमाग में बैठ जाता है। अब सर आता है D part, professional behaviour is one of the fundamental principles. इसका मीनिंग बताओ सर। इसका मीनिंग तो डायरेक्टली हम चैप्टर 1 से लिख देंगे। बिहेवियर का क्या मतलब है? कुछ भी ऐसी हरकत मत करो जिससे हमारे प्रोफेशन की बदनामी हो, कुछ भी ऐसी हरकत मत करो जिससे हमारे प्रोफेशन की बदनामी हो। Don't do any misconduct which brings discredit to the profession. अब सर 3 में से 1 नंबर तो ये बहुत ही सीधा साधा क्वेश्चन है। अब ये कह रहा है कि कोई एग्जाम्पल बता दो जहां पे आपने ये प्रिंसिपल फेल हो जाते हो फॉलो करने से। अब ये जो एग्जाम्पल मांगा है ना, this is something that you can write in your own words. कभी भी आप कुछ ऐसा एग्जाम्पल दे दो जहां पे आपको लगता है ना पर्सन ने प्रोफेशनल बिहेवियर फॉलो नहीं किया, मतलब any example whatever you feel right you can write. जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इन्होंने mtp में क्या एग्जाम्पल दिया है सर?
यहां पे ये कहता है कि आईसीएआई ने इनको लेटर दिया कि आप हमको कुछ मैटर्स बताओ रिगार्डिंग audit. अब जब आईसीएआई आपको लेटर भेज रही है, आप उसको रिप्लाई नहीं कर रहे, तो इसका मतलब आपने प्रोफेशनल बिहेवियर फॉलो नहीं किया। तो ये वो वाला क्वेश्चन है जिसमें आपने बस इंपैक्ट अटेम्प्ट करके आना है एंड कोशिश करनी है तीन में से एक आध आ जाए, तीन में से कोई एक आध नंबर आ जाए तो मजा आ जाएगा, कोई प्रोफेशनल वाली बात यहां पे आ जाएगी। तो अब ये जो क्वेश्चन था कितने का था, तीन तीन चार चार छह चार दस चार चौदह। क्या लगता है चौदह में से कितने नंबर आ जाएंगे, जल्दी से बता दो। जो जीएसटी वाला क्वेश्चन है, क्या जीएसटी वाले में से दो नंबर ला सकते थे हम? हाँ, इजीली यहां पे टू मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। ये तीन सौ पंद्रह वाला क्वेश्चन डायरेक्ट है, यहां चार में से चार इजीली आ सकते हैं। C part again direct question है, यहां तीन में से तीन आ सकते हैं। लास्ट में सर प्रोफेशनल बिहेवियर में एक नंबर तो ले आएंगे, एक तीन चार आठ दो दस। इस क्वेश्चन में भी हमने चौदह में से दस ले आए। मैं कहता हूं एकदम नीचे लेवल पे चलते हैं, दस भी छोड़ो सात ले आओगे, दस भी छोड़ो सात ले आओगे। हाँ सर, बच्चा आठ पे आ गया, वेरी वेरी गुड। और थोड़ा नीचे मत आ जाना ज्यादा, ठीक है, सात तक तो ले ही आओगे। Can we score seven out of fourteen? Answer is yes, easily sir we can score seven out of fourteen. अब लास्ट क्वेश्चन करते हैं सर। लास्ट क्वेश्चन में अगेन सबसे प्यारी चीज आ जाती है क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए पार्ट। कितने बच्चों ने टेस्ट टेन दिया था मुझे बता दो, कितने बच्चों ने टेस्ट नंबर टेन दिया था ऑफ एस ए छह सौ दस? जान्या कहती है मैंने दिया था, गगन कहता है मैंने दिया था। एक क्वेश्चन के पीछे जितना तुम लोगों ने मुझे सुनाया था सर ये क्वेश्चन क्या डाला है, क्यों डाला है, यही क्वेश्चन था चैप्टर लास्ट टेस्ट में जो मैंने आपसे लिया था, टेस्ट टेन। सर याद नहीं आ रहा कुछ, मैं तुमको सब याद कराता हूं, I remember very clearly. ऐसे रणवीर सिंह बोलता है ना करण जौहर की उसमें। क्वेश्चन टू पढ़ो टेस्ट टू का, टेस्ट टेन का, ये टेस्ट टेन था, हाँ सर, इसका क्वेश्चन टू पढ़ो, मजा आ जाएगा तुमको। OPQ limited is in the software consultancy business. Company के पास ढेर सारा बैलेंस है अकाउंट रिसीवेबल का और इसमें हाई रिस्क का एरिया है। इसका जो वैल्यूएशन का काम है ऑफ द अकाउंट रिसीवेबल, ये स्टैट्यूटरी ऑडिटर ने इसमें से दो चीजें असाइन करी हैं सर। क्या? Checking the accuracy of the ageing plus provision based on ageing, इसके लिए डायरेक्ट असिस्टेंस मांगी है। ठीक है, समझे मेरी बात? कमेंट करके बताओ। मैंने आपको कहा था कि ये क्वेश्चन मैं आपके लिए सीए फाइनल से लेके आया हूं, ये मैं आपके लिए सीए फाइनल से लेके आया हूं। गगन को याद भी आ गया, हाँ सर ये सीए फाइनल का क्वेश्चन था। आईसीएआई और हम साथ साथ सेम सेम सोच रहे हैं, आईसीएआई और हम साथ साथ सेम सेम सोच रहे हैं। सेम चीज पूछ रखी है, checking the accuracy Checking the accuracy and दूसरा क्या है, adequacy of provision. Accuracy check करने में जजमेंट नहीं लगती, तो ये आप डेलीगेट कर सकते हो, ये आप डेलीगेट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड दूसरा क्या कहता है, एडिक्वेसी ऑफ प्रोविजन में सिग्निफिकेंट जजमेंट लगेगी तो आप इसको डेलीगेट नहीं कर सकते। तो जहां भी रोमम हाई है, जजमेंट हाई है, आप वहां डेलीगेट नहीं कर सकते। तो एक्यूरेसी चेक करना मामूली बात है, एडमिन काम है, दे दो डेलीगेट करने के लिए, बट उस एजिंग के हिसाब से प्रोविजन बनाना, उसमें दिमाग लगता है, उसको आप डेलीगेट नहीं कर सकते। Now comes question number B, audit of a government expenditure. ये कहता है बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, तो आपने कुछ स्टैंडर्ड्स बताने हैं। तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में याद है हमने कई सारे स्टैंडर्ड्स कवर करे थे, audit of propriety, audit against sanction, एक बार सैंक्शन हो गया तो प्रोविजन बनाओ, ऑथोराइज्ड होना चाहिए, हाँ सर। तो वही जो चार बातें हमने इसमें की थी, एक दो तीन चार पांच, ये चार पांच बातें बस आपने एक्सपेंडिचर में ध्यान रखनी है कि सबसे पहले audit of sanction, audit against rules and orders, audit of, audit of propriety, performance, वही जो चार पांच बातें थी वही आपने सीधा सीधा यहाँ पे ब्रीफली एक्सप्लेन करके चलनी है। जितना मुझे याद है यही क्वेश्चन आपके किसी आरटीपी mtp में भी आईसीएआई ने ऑलरेडी पूछ रखा है। एक बार आप चाहते हो सो मैं आपको गो थ्रू करा सकता था, बट यहाँ पे मैंने आई थिंक चैप्टर 17 रख रखा है, चैप्टर नंबर 15 नहीं है, ठीक है। एक बार आप नोट्स में देखोगे मिल जाएगा, बहुत सीधा सीधा क्वेश्चन है, समझ गए सर। अब इसका जो ऑप्शन है, इसका ऑप्शन है सिनेमा। तो सिनेमा भी we have already done in the class, sale of tickets, सीधा सीधा क्वेश्चन है, 4 नंबर फ्री के। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर डी, मेरा फेवरेट क्वेश्चन, ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट का प्यारा सा क्यूट सा एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन। ये कहता है बताओ कॉलम ए में जो डिस्क्रिप्शन दे रखी है ये कौन सा टाइप ऑफ कंट्रोल है, ये कौन से टाइप ऑफ कंट्रोल है। तो क्या आपने ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट पढ़ा है? हाँ सर, हमने ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट पढ़ा है। तो उसमें हमने टू टाइप्स ऑफ कंट्रोल पढ़े थे ना, तीन types of control, general IT, automated और दोनों का मिश्रण आईटी डिपेंडेंट मैनुअल कंट्रोल, जहां पे आप आईटी की रिपोर्ट निकालते हो और उसको मैनुअली एनालाइज करते हो। तो जनरल आईटी कंट्रोल में मैंने आपको ये तीन चार एग्जाम्पल्स पढ़ाए थे ना नोएडा वाले, कि कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सर क्या था, एक एप्लीकेशन लॉन्च हो रही थी। हाँ, उस एप्लीकेशन की लॉन्च कहां पे हो रही थी सर? डेटा सेंटर में हो रही थी। डेटा सेंटर में एप्लीकेशन के लॉन्च का प्रोग्राम था, यस सर। जब मैं वहां गया तो वहां पे एक्सेस ने रोक लिया, यानी एक्सेस सिक्योरिटी की बात कर रहे थे, यस और नो? Yes sir. फिर हमने ये एप्लीकेशन कंट्रोल की बात की थी, कहां गए सारे के सारे? ये रहे सर। इसमें हमने कहा था user is mandatory, user is mandatory. User का क्या मतलब था? User limit check, sequence number check, उसके बाद ई से एडिट चेक, आर से रीजनेबलनेस चेक एंड लास्ट में मैंडेटरी डेटा फील्ड। आप कई बार सोचते होगे सर क्यों इतनी मेहनत करते हो क्लास में, क्यों हमारा इतना दिमाग खराब करते हो चीजों को याद करने के लिए। अब देख लो आईसीएआई ने क्या पूछा है, अब देख लो आईसीएआई ने क्या पूछा है। क्या ये क्वेश्चन पेपर तब था जब क्लास रिकॉर्ड हुई थी? नहीं सर।
इसीलिए ये चीजें करना जरूरी है। तो अब बताओ रीजनेबलनेस चेक किसमें जाएगा? सर ये जाएगा ऑटोमेटेड कंट्रोल में। हम्म, ये यानी आपके एप्लीकेशन कंट्रोल का पार्ट बन जाएगा। समझ गए सर? जो control over data centre network operation है, एप्लीकेशन सिस्टम प्रोग्राम चेंज, ये किसका पार्ट बनेंगे? जीआईटीसी, यानी जनरल आईटी कंट्रोल। ये कहीं ना कहीं जनरल आईटी कंट्रोल्स का पार्ट बन जाएंगे। ठीक है, गगन कह रहा है सर गूगल के फॉर्म से आपने हमको ये चीजें समझाई थी। वेरी गुड गगन। अब लास्ट में आता है engagement partner takes the overall responsibility for maintaining the audit quality as per SA 220. What are the objectives while taking and emphasizing such quality? ध्यान से, आराम से चलेंगे। SA 220 और SQC 1 में हम किसकी बात करते हैं? सर हम बात करते हैं एलिमेंट्स ऑफ क्वालिटी कंट्रोल। हम्म, ये एलिमेंट्स क्या थे? हम एक एथिकल लीडर एक्सेप्ट करते हैं जो ह्यूमन एंगेजमेंट को मॉनिटर करे। तो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है फॉर मेंटेनिंग द क्वालिटी, ये किसमें आती है? सर ये आती थी लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटी। लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटी के पॉइंट्स में हम इसको कवर करते थे। लीडरशिप का काम क्या था? सर दो काम थे। सबसे पहले बोले क्वालिटी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस ऑफ क्वालिटी। हम्म, लास्ट में कहता था क्वालिटी इंपॉर्टेंट ही नहीं, एसेंशियल भी है। समझ गए सर? अब ये जो इंपॉर्टेंस ऑफ क्वालिटी में हम बात करते थे, हम क्वालिटी से कंप्लाई कैसे करते थे? दो रिक्वायरमेंट से कंप्लाई करते थे, बाहर वाली, अंदर वाली। बाहर वाली, अंदर वाली। वेरी गुड जिया मगनानी सर। सबसे पहले बाहर वाली का क्या मतलब था? बाहर वाली का मतलब था P R L requirement, professional standards, regulatory और लीगल रिक्वायरमेंट। समझ गए सर? अंदर वाली रिक्वायरमेंट का क्या मतलब था? मैंने कहा अंदर वाली मतलब बाहर वाली से कंप्लाई करने के लिए जो आपने अंदर खुद के सिस्टम्स ऑफ क्वालिटी कंट्रोल बना रखे हैं, जो आपने खुद के quality control policies and procedure बना रखे हैं, उससे कंप्लाई करो। अब जब आप इन दोनों से कंप्लाई करोगे तो audit report will be appropriate in the circumstance, audit report will be appropriate in the circumstance. And last में आता था अगर कोई गड़बड़ है, अगर कोई गड़बड़ है तो you should be able to raise your concerns, you should be able to raise your concerns without any fear of reprisal. बिना किसी डर के, बिना किसी डर के आप इस बात को रेज कर सकते हैं। तो ये बात आपको कहां मिलेगी सर? चैप्टर नंबर 1, SQC 1, SA 220, जो हमने एथिक्स वाला पार्ट कवर कर रखा है, this part, this part of leadership responsibility of quality of audit, यही बात आईसीएआई ने डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर। तो अगर आपने अभी तक जितनी भी चीजें देखी उससे क्या समझ आया सर? एक ही बात समझ आई, नोट्स तमीज से करके जाने हैं हमको, कहीं ना कहीं नोट्स तमीज से करके जाने, क्वेश्चन बैंक की प्रैक्टिस करके जानी है, एंड पूरा पेपर फिर आराम से आराम से हमारा हो जाएगा। प्लस 40-50 लाने में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, 40-50 लाने में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब सर आपने ना एक क्वेश्चन छुड़वाया था, ये था क्वेश्चन नंबर फोर। एग्जाम में क्या सारे क्वेश्चन करने हैं या एक क्वेश्चन छोड़ सकते हैं? सर एक क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। तो इस पेपर में ये एक क्वेश्चन था। तो क्या होता है ना, हम ऐसी क्वेश्चन को देख के घबरा जाते हैं और पेपर में गिव अप कर देते हैं और आईसीएआई कहते हैं छह महीने बाद फिर आना। दोस्त ऐसी क्वेश्चंस को इग्नोर करना है जैसे वो तुमको करती थी, ठीक है। ऐसी क्वेश्चन से दूर रहना है जहां आपको लगता है ना एकदम आउट ऑफ द बॉक्स को चीजें पूछ रखे। फॉर एग्जाम्पल कहता है audit प्रोसीजर बताओ जो सेल्स को चेक करने के लिए है। अब यार आते ही नहीं है, कैसे बता दें? जो चीज नहीं आती उसको इग्नोर करो। दूसरी बात ये क्या पूछता है, इसने आपको इन्वेंट्री के फैक्टर्स बता दिए। दो हमने ये फैक्टर्स अच्छे से कवर किए थे, बट यहां पे भी इसको लेके एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है कि दो इंपॉर्टेंट मैटर बताओ जो इसमें ऊपर नहीं आए। तो अगेन आपको थोड़ी थिंकिंग लगानी पड़ेगी कि सर ये कौन से वाले फैक्टर्स है। याद है हमने वो फैक्टर्स कवर करे थे, कौन से, कौन कहां से सर स्टार्ट होता था वो? एल से लेके टी तक हम सारे फैक्टर्स बोलते थे। L for location of the inventory, M for materiality of the inventory, N for nature of inventory की जो इन्वेंट्री है सर वो उसकी नेचर क्या है, उसमें आपने क्या नेचर ऑफ प्रोसीजर्स वगैरह करने हैं। Got it sir. उसके बाद ओ से क्या आता था? ओ से आता था risk of material misstatement. O for risk of material misstatement की हम बात करते थे, प्लस ओ से आता था एंटिटी के क्या कंट्रोल्स हैं, एंटिटी के क्या कंट्रोल्स हैं, इतनी हम बातें करते थे। यस और नो? Yes sir. यही आपने बस बात ध्यान रखनी है, यही बात बस आपने ध्यान रखनी है और कुछ करने की जरूरत नहीं है। Is this point clear to all of you? Yes sir. तो इस तरह से आपने इसको डील करना था। अब आपने देखना है इसमें से कौन सी बात छूट रही है। अब आपने इसमें से देखना है कि कौन सी बात छूट रही है। जो बात छूट रही है वो आपने बतानी है। जैसे आईसीएआई ने इसमें से दो बातें पकड़ी सर, कौन कौन सी? किथे गया सी, किथे गया सी क्वेश्चन नंबर फोर का बी पार्ट। तो इन्होंने सबसे पहले पकड़ा पी फॉर प्रोसीजर, ठीक है सर। दूसरा इन्होंने पकड़ा ओ फॉर कंट्रोल। तो कंट्रोल और प्रोसीजर, ये बात आपने बस ध्यान रख के चलनी थी। अब सर सी पार्ट इसका क्या था? सी पार्ट में तो और ही अजीब चीज पूछी है, decide the auditor should decide whether the relevant information is properly disclosed. तो ये जो डिस्क्लोजर वाला पार्ट था, स्कोप ऑफ audit, इसके लिए मैंने आपको एक दस मिनट का एक एडिशनल लेक्चर दिया यूट्यूब पे, एक बार आप वो कवर करोगे तो उससे आपको ये चीज क्लियर हो जाएगी। एंड लास्ट में आता है सर एस क्यू सी वन, ये कहता है क्या? SQC one dwells upon the EQCR as a part of system quality. Why is such a review required? Again application based question है, क्यों आपको EQCR कराना है, ठीक है। कौन सी टाइप ऑफ एंगेजमेंट इसमें कवर होती है? तो listed entities is a necessary. Now what should be the approach of the firm for the engagement for which EQCR is not mandatory? तो अगेन ये कुछ ऐसी चीज है जहां पे आपको परेशानी हो सकती है। तो मैंने क्या कहा था, क्वेश्चन फोर बस छोड़ना था, क्वेश्चन फोर बस छोड़ना है, बाकी सारे क्वेश्चन एक बार आप करते हो तो automatically you can score well in this exams. So घबराने की जरूरत नहीं है, just give your best and trust me, सब कुछ मजा आ जाएगा। Did you people get the approach और नॉट? जल्दी से बता दो, क्या आपको अप्रोच समझ आई कैसे डील करना है विद दिस पेपर और नॉट? बताओ।
Come on, चलो जी, thank you so much everyone for attending this session. मैंने कहीं ना कहीं आपके बहुमूल्य 1 आवर 30 मिनट्स ले लिए, बट एक ही पर्पस था इस चीज को कराने का कि क्या जिस चीज से सब घबरा रहे हैं, जिस चीज से सब घबरा रहे हैं, हमको कंफर्टेबल रहना है, हमको बस अपने नोट्स और क्वेश्चन बैंक को तमीज से करके जाना है, एंड ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। तो दोस्तों just stay cool, just stay calm, हो जाएगा आपका काम। Make sure you are giving your best and trust me you will get the best of the results. अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो do like it ताकि बाकी CA Inter स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। And yes, stay connected to the channel for more such videos. All the best, लगे रहो और हाँ, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Keep going.